हेलो बच्चों, मेरा नाम है अभिनव पाठक और मैं लेकर आया हूं आपके पास Class 10th का अगला वन शॉट जिसका नाम है पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन। ठीक है, तो आज हम लोग surface area and volume का One Shot Revision करने वाले हैं, मतलब एक ही लेक्चर में पूरे चैप्टर को रिवाइज करने वाले हैं विथ कॉन्सेप्ट एंड क्वेश्चंस। ठीक है, PYQ's जो हमारे पास हैं, जो या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, उनके साथ इस वन शॉट को हम कंप्लीट करने वाले हैं। आशा करते हैं कि जो अभी तक जो मैंने वन शॉट आपको प्रोवाइड किए हैं वो सारे आप लोगों ने कवर कर रखे हैं। ठीक है, तो जिसने भी अगर नहीं कवर कर रखा है, जिसने भी, क्योंकि मैं सारे वन शॉट आप पीछे के सारे चैप्टर्स के वन शॉट हो गए हैं, अब अपने पास एक दो चैप्टर्स बचे हैं, बस उन्हीं का वन शॉट बचा हुआ है। अभी प्रायिकता बाकी है तो प्रायिकता का भी वन शॉट करना है, तो जो बचे हुए हैं उनको मैं करा दूंगा, उसके लिए नहीं परेशान हूँ। और अभी आपको इस नेक्स्ट वीक तक सारे वन शॉट अपने कंप्लीट हो जाएंगे। तो पिछले जो मैंने वन शॉट वीडियो कराए हैं, NCERT आधारित सारे PYQs के साथ मैंने कराए हैं, विद कॉन्सेप्ट के साथ कराए हैं, तो सारे लोग इसी चैनल पे सारे तुम्हें वन शॉट अवेलेबल मिल जाएंगे, Doubtnut के चैनल पे मिल जाएंगे। तो वहां से आप इनको क्या करिए, कवर करिए सारे वन शॉट। ठीक है, जिसने भी नहीं किया तो उसको लग के एक साथ पूरा कंप्लीट करिए। ठीक है, जब एक साथ आप कंप्लीट करोगे इससे आपकी बैठने की क्षमता भी बढ़ जाती है। एग्जाम में भी हमें बैठना ही पड़ता है डेढ़ दो ढाई घंटे करने, जब एग्जाम लिखोगे अपना तो ढाई तीन घंटे लिखोगे ही, तो इससे बैठने की भी प्रैक्टिस बनती है और माइंड की सोचने की क्षमता भी बढ़ जाती है इस वजह से, ताकि आप देर तक किसी चीज़ को ले सकते हो। मतलब कुछ टाइम के बाद ऐसा होता है ना कि अपना माइंड सेचुरेट हो जाता है, ऐसा लगने लगता है कि सर अब समझ नहीं आ रहा, अब समझ नहीं आ रहा। तो ये धीरे धीरे प्रैक्टिस से ही ये क्षमता बढ़ जाती है कि कितनी देर तक हम चीज़ों को समझ सकते हैं। ठीक है, तो वो हमें प्रैक्टिस से ही आता है। तो बेसिकली ये बात इंपॉर्टेंट ये है कि ये जो चैप्टर है, ये चैप्टर आपने नाइन्थ में पढ़ा रखा है और टेंथ में भी है, मतलब कि बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे लॉन्ग क्वेश्चन आएगा। अब टेंथ में जो इससे क्वेश्चंस बनते हैं ज्यादातर शॉर्ट में, वेरी शॉर्ट में नहीं, सिर्फ शॉर्ट में, मतलब तीन मार्क्स में क्वेश्चन बन जाता है इससे, तीन मार्क्स से ऊपर फिर फाइव, फिर सेवन मार्क्स में, जो जो भी आपके बोर्ड में, जो भी आप चाहे बिहार बोर्ड से हो, एमपी बोर्ड से हो, यूपी बोर्ड से हो, राजस्थान हो, छत्तीसगढ़ हो, झारखंड बोर्ड हो, किसी भी बोर्ड से आप हैं, जहां पर भी लॉन्ग क्वेश्चंस जो बनेगा वो इस चैप्टर से बनने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं और इससे लॉन्ग क्वेश्चन बनता ही है। ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जैसे कि नाइन्थ में जो हमने पढ़ा था वो हमने पढ़ा था पृष्ठीय क्षेत्रफल आयतन, सेम चैप्टर का नाम था। वहां पर जो पढ़ा था हमने ठोसों के बारे में अध्ययन किया था। जैसे इसमें दो चीजें हमें पढ़नी है, दो चीजें कौन कौन सी पढ़नी है, एक हमें पढ़ना है ठोसों के संयोजन का पृष्ठीय क्षेत्रफल और एक ठोसों के संयोजन का आयतन। ठोसों से मतलब क्या है, जो आकृतियां, जो ठोस आकृतियों की बात कर रहा है, जैसे कि बात करें घन की, घनाभ की, शंकु की, ठीक, शंकु के अलावा गोला है, बेलन है या अर्धगोला है, अर्धगोला या फिर बेलन। बेसिकली इतनी ही आकृति हमें यहां पर भी पढ़नी है और आप इतनी आकृति पढ़कर भी आए। ठीक, आप घन के बारे में भी पढ़ के आए, घनाभ के बारे में भी, शंकु है, गोला है, अर्धगोला, बेलन, इन सब के बारे में आप जानते हैं।
जो नाइन्थ में हम पढ़ते थे तब हमारे पास क्या होता था, ये सिंपल एक आकृति पर आधारित क्वेश्चन होते, या केवल बेलन दे दिया जाता था, या केवल गोले की बात हो रही होती थी, या केवल शंख की बात हो रही होती, शंकु की, या फिर केवल घनाभ या घन की बात हो रही होती थी, उसके क्षेत्रफल की या उसके आयतन की, या वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल या संपूर्ण क्षेत्रफल की वहां पर बात हो रही होती थी। इस चैप्टर में यहां पर क्या है कि ठोसों के संयोजन की बात हो रही है। संयोजन का मतलब क्या है, एक प्रकार से जब दो या दो से अधिक ठोसों को आप मिक्स करके एक नई आकृति बना लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि मैंने एक मान लो बेलन लिया, ठीक, हमारे पास एक बेलन था, एक हमारे पास बेलन हमने लिया और इस बेलन को हमने क्या किया, इस बेलन के ऊपरी और निचले सिरे पर एक हमने गोला, अर्धगोला और बना दिया, मतलब अध्यारोपित कर दिया या मिक्स कर दिया, जो भी बोलना चाहो, कि इस बेलन के ऊपर भी एक अर्धगोला ही हमने बना दिया, एक नीचे भी अर्धगोला बना दिया। तो इसे ही हम ठोसों का संयोजन बोलते हैं। संयोजन का मतलब यही हो गया कि आपने बेलन को अर्धगोलों के साथ संयोजित कर दिया, मिक्स कर दिया, यही ठोसों का संयोजन है। जब नाइन्थ में थे तो केवल एक बेलन की बात हो रही थी, अर्धगोले की, इसके क्षेत्रफल के निकालने की बात हो रही थी, फार्मूले थे तो उसी के अकॉर्डिंग लगा के निकाल लेते थे। अब यहां पर जब दो तीन आकृतियां मिक्स हो जाएंगी तो कैसे निकालेंगे सर? वेरी सिंपल, आपको बेलन का क्षेत्रफल पता है, आप बेलन का क्षेत्रफल लगाओ, फिर आप अर्धगोले का क्षेत्रफल लगाओ, दोनों को जोड़ दो। आपको पता है कि ये आकृति किससे मिलकर बनी है, एक बेलन है और दो अर्धगोले हैं। तो बेलन का क्षेत्रफल, पूरी संपूर्ण आकृति का क्षेत्रफल क्या होगा, संपूर्ण आकृति का क्षेत्रफल होगा सर बेलन का क्षेत्रफल तथा दो गुणे अर्धगोले का क्षेत्रफल। दो गुणे क्यों? क्योंकि दो बेल हमारे पास अर्धगोले है तो दो का गुणा कर लेंगे, या दो बार आप अर्धगोले का क्षेत्रफल लिख लो, दोनों बातों का मतलब एक ही है। तो इस प्रकार से हमें इनका क्या ज्ञात करना है, क्षेत्रफल। तो कभी घनाभ गोला मिक्स हो रहा होगा, कभी शंकु बेलन मिक्स हो रहा होगा, ये सब आपस में मिक्स आकृतियां होंगी, इन्हीं का हमें क्षेत्रफल निकालना है। फार्मूले अपने पास है। इसी प्रकार इनका आयतन निकालना है। सबसे इंपॉर्टेंट दो चीजें इसमें, एक फिगर जो ये हम बनाएंगे, कभी किसी किसी क्वेश्चन में क्या होगा कि फिगर आपको बना बनाया दिया जाएगा, कभी कभी होगा कि हमें खुद से सोचकर लैंग्वेज पढ़ के बनाना होगा। फिगर बहुत इंपॉर्टेंट, दिया जाए तो भी आप कॉपी पे बनाओगे जब अपनी एग्जाम लिख रहे होगे, नहीं दिया जाएगा तो तो बनाना ही है। तो दोनों केस में आपको फिगर बनाना है, प्रॉपर फिगर बनाना है, क्योंकि फिगर के मार्क्स होने वाले हैं। आप पेंसिल का, स्केल का, इरेजर का प्रॉपर यूज करके आप एक फिगर बनाएंगे। जैसे मैं यहाँ रफ डायग्राम बनाऊंगा, हाथ से फ्री डायग्राम बनाऊंगा, लेकिन आप हाथ से नहीं बनाएंगे, आप स्केल का प्रॉपर यूज करेंगे, उसका दिखना, प्रेजेंटेशन अच्छा होना चाहिए, तो आप उसको प्रॉपर बनाएंगे ताकि एग्जामिनर को देखते ही समझ में आ जाए और वो मार्क्स देकर आगे बढ़ जाए, ज्यादा लेट नहीं करे उस पर, ठीक है। ज्यादा फिर गलतियां होती तो गड़बड़ होता है मामला। दूसरी चीज इंपॉर्टेंट ये है फार्मूले। सूत्र के बगैर हम इसमें आगे नहीं बढ़ सकते। वैसे सूत्र नाइन्थ से ही हम ये सारे पढ़ कर आए हैं, बट मुझे नहीं पता कि कितने लोग पढ़ के आए, कितने लोग नहीं पढ़ के आए। मैं पूरे सूत्र फिर से एक बार रिवाइज कराऊंगा नाइन्थ क्लास के, ताकि सबको अच्छे से रिवाइज हो जाए। याद है तो बहुत अच्छी बात है, उसको साथ से साथ लिखते चलना कॉपी पर, एक जगह कॉपी पे सारे सूत्र लिख लो, सभी प्रकार के आकृतियों के सूत्र लिख लो, क्या इनका क्षेत्रफल होता है, क्या इनका आयतन होता है। मैं एक बार रिवाइज जरूर कराऊंगा इसमें। जिसको याद है अच्छी बात है, नहीं याद है तो इनको नोट कर लो। अब टाइम नहीं है, अब अपने पास लास्ट टाइम चलना है, गोल्डन पीरियड है ये, इस टाइम में जम के पढ़ाई करनी है। पता है कि सभी को डेट शीट भी आ गई है, टेंथ की भी डेट शीट आ गई, शायद सत्ताईस फरवरी को अपना मैथ का एग्जाम है, बाईस से स्टार्ट है।
तो उसी के अकॉर्डिंग पढ़ाई करनी है। अब अपने पास ज़्यादा टाइम नहीं है तो उसी हिसाब से आप प्रैक्टिस में लग जाओ, ठीक है। दो तीन महीने जो क्लासेस चल रही हैं इनको जम के रिवीजन के तौर पे इस्तेमाल करो और कस के प्रैक्टिस करो कि सारे क्वेश्चन तुम्हारे आंखों के सामने से निकल जाएं, कि आपको पता हो इसको टाइप का क्वेश्चन आएगा तो हमें क्या करना है, ठीक है। इतनी प्रैक्टिस हो चुकी हो हमें। बिना किसी देरी के हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। सबसे पहले बात करते हैं इन फार्मूलों के बारे में, इन सब आकृतियों के। सबसे पहले हमारे पास घनाभ है। घनाभ बेसिकली होता क्या है, घनाभ एक प्रकार से तुम्हें अगर सामने वाली फलक देखो, ये ए बी ई एफ देखो, तो ये आयत के रूप का दिख रहा है। तो जब किसी आयत को तुम ऊंचाई प्रदान करा देते हो तो उसे घनाभ कहते हैं। घनाभ और घन में यही अंतर है। घनाभ को क्यूबॉइड, क्यूबॉइड बोलते हैं, घन को क्यूब बोलते हैं। क्यूबॉइड और क्यूब में यही अंतर है, घनाभ और घन में यही अंतर है कि घन जो होता है वो हमारे पास वर्गाकार आकृति होती है, मतलब सारी भुजाएं इसकी बराबर होती है, जबकि घनाभ जो होता है वो आयतानुमा शेप होता है। जब आयतानुमा शेप को तुम ऊंचाई प्रदान कर देते हो, आयत को तुम ऊंचाई प्रदान कर देते हो, क्योंकि लंबाई चौड़ाई तो होती है आयत में, टू विमी होता है, घनाभ थ्री डी में होता है त्रिविमी, लंबाई चौड़ाई के बाद ऊंचाई भी आ जाती है, तो ऊंचाई जब आ जाएगी तो वो घनाभ ले लेगी। ऐसे ही यहां पर देखो अगर घन में, तो घन में हमें पता है लंबाई चौड़ाई बराबर होती है, ऊंचाई भी इसमें लगाएंगे लेकिन ऊंचाई भी बराबर होगी, तो लंबाई चौड़ाई ऊंचाई तीनों यहां पर होंगी, तो वो क्या बन जाता है, घन बन जाता है, और वो भी इक्वल होती है। तो घन हमारे पास एक प्रकार से वर्गाकार आकृति है और घनाभ जो होती है वो आयताकार आकृति होता है। दोनों में अंतर बेसिक यही है, बेसिक अंतर यही है, ठीक है। अब इनकी हम बात कर लेते हैं। इसमें दो चीजें हमें फार्मूले लिखने, मैं डायरेक्ट फार्मूले लिख रहा हूं, थोड़ा स्पीड में ही चलेंगे अब, क्योंकि नाइन्थ क्लास में सारे फार्मूले हम लोगों ने पढ़ रखे हैं, तो मैं सीधे फार्मूले ही लिखता हूं ताकि आप बस फार्मूले से ही काम चल जाएगा, उसका कोई डेरिवेशन नहीं करना है हमें, सीधे फार्मूले लिखो, उसी से डायरेक्ट क्वेश्चन में अप्लाई होगा, हमें याद होने चाहिए, आंसर आएगा अपने, ठीक है। अब इसमें हम अगर पृष्ठीय क्षेत्रफल लिखें, घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो पृष्ठीय क्षेत्रफल घनाभ का होता है दो गुणे लंबाई चौड़ाई, चौड़ाई ऊंचाई और ऊंचाई लंबाई, ठीक। दो गुणे लंबाई चौड़ाई ऊंचाई और हमारे पास फिर चौड़ाई ऊंचाई, फिर हमारे पास लंबाई और ऊंचाई हो जाता है, ठीक। ये हमारे पास होता है घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल। इसी प्रकार दूसरा आयतन, सिंपल है, फार्मूले याद हो जाएंगे, बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं। दिख रहा है लंबाई चौड़ाई ऊंचाई आपस में संयोजित हो रहा है, पहले लंबाई चौड़ाई, फिर चौड़ाई ऊंचाई, फिर ऊंचाई लंबाई, दो का गुणा करना है। ये सिंपल होती है, लंबाई चौड़ाई गुणे ऊंचाई। एल मतलब लेंथ, बी मतलब ब्रीथ, एच मतलब हाइट। ब्रीथ मतलब चौड़ाई, लेंथ मतलब हाइट, लंबाई, एच मतलब हाइट, ठीक। तो ये हमारे पास लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई होती है। सेम ऐसे अगर हम घन की बात कर लें तो घन में हमारे पास पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो घन का जो पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है वो होता है छह गुणे भुजा स्क्वायर। इसमें छह फलक होते हैं, ठीक, तो छह गुणे भुजा स्क्वायर होता है, ठीक। और इसके आयतन की बात कर लें, तो आयतन होता है इसका भुजा क्यूब। देखो कंफ्यूज ना होना कि सर हमने पढ़ा था ए क्यूब होता है या सिक्स इंटू ए स्क्वायर होता है, वो सिर्फ ए क्या होती है वो भुजा को डिपेंड करता है। जैसे यहाँ पर ये स्मॉल एल से लिखी है, हम इसको सिक्स एल स्क्वायर भी लिख सकते हैं, एल क्यूब भी लिख सकते हैं। ए जो यहाँ पे लिखा होता है किसी बुक में, तो ए मतलब होती है वो भुजा, तो ए लिखा हो, एल लिखा हो, टी लिखा हो, क्यू लिखा हो, पी लिखा हो, वो सब हमारे पास क्या है, वो भुजा की लंबाई को रिप्रेजेंट करेगी, वो सिंपल भुजा है। तो आप जनरल रूप में याद रखो छह गुणे भुजा स्क्वायर और भुजा क्यूब क्या होता है, इसका क्षेत्रफल और इसका ये आयतन होता है। ठीक है, आगे चलते हैं, हमारे पास बेलन की बात करते हैं, सिलेंडर की। बेलन का जो हमारे पास क्षेत्रफल होता है बेसिकली दो प्रकार से होता है। इसको थोड़ा शॉर्ट में समझ लेते हैं बेलन को, थोड़ा हो सकता है कि आप लोगों के दिमाग में ना रहा हो, एक थोड़ी देर देखना इधर से। मैंने एक पेपर को क्या किया, बेलन के रूप में फोल्ड किया, इसको मैंने मान लो बेलन के रूप में फोल्ड कर लिया, ठीक, ये हमने बेलन के रूप में फोल्ड कर दिया। ठीक, अब यहाँ पे दिख रहा है ना, ये सिरा इसका खोखला, ये भी सिरा खोखला है, मतलब ये हमने क्या किया, बेलन के रूप में इसको फोल्ड कर लिया। तो बेलन में जो हमारे पास क्षेत्रफल होते हैं वो बेसिकली दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से, मैं एक बार पहले लिख देता हूं फिर समझते हैं। एक होता है वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बोल सकते हो, वक्र पृष्ठ ही क्षेत्रफल, सीधा क्षेत्रफल लिखो। दूसरा होता है संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल। दोनों में अंतर स्पष्ट हो जाएगा क्योंकि थोड़ा इसी में डाउट रहता है, तो वो थोड़ा स्पष्ट कर लेते हैं। संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल, और उसके बाद तो आयतन तो हम लोग देखेंगे ही, आयतन। ठीक है, देखो बेलन में होता क्या है, जैसे ये बेलन बना है, मैंने इसको बेलन को ऐसा किया, इस रूप में इस पेपर से बना लिया। पृष्ठीय क्षेत्रफल का जो मतलब होता है, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का, वक्र पृष्ठ का मतलब होता है कि जो यहां पर क्रॉस सेक्शनल एरिया इसका जो होता है उसकी अगर हम बात करें, जो सतह का क्षेत्रफल होता है, जैसे यहां पर ये खोखला है, ये पूरा बेलन खोखला है, तो इस सतह का पूरा जो इसका बाहरी आवरण है, इसका अगर केवल क्षेत्रफल ले लिया जाए, इसका पूरा अगर क्षेत्रफल, इसकी सतह का पूरा क्षेत्रफल ले लिया जाए, उसे वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल कहते हैं। मतलब ये हुआ, जैसे ये बेलन है, इसको मैंने बीच से इधर काटा और इधर काटा के खोल दिया, मतलब अगर इसको हम खोल देंगे तो बेलन कुछ इस प्रकार की सतह बन जाएगी, एक सिंपल पेपर ऐसा बन जाएगा। तो ये जो क्षेत्रफल होता है, ये सतह का जो क्षेत्रफल होता है, ये इसका वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल होता है। तो सर संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होता है? संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल ये होता है कि जैसे आपने ये बेलन लिया तो आप वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल तो निकालोगे ही, जो सतह का पूरा क्षेत्रफल, इसके चारों ओर का जो क्षेत्रफल है, जैसे मैंने इसको बाहर फोल्ड ये कर दिया तो ये क्षेत्रफल तो निकालोगे ही। संपूर्ण पृष्ठ में एक चीज और ऐड हो जाती है, क्या, जो इसका ऊपरी और निचला सतह है, ये निचला और ऊपर सतह है, जो ये खोखला दिख रहा था, इसको जब हम बंद कर देते हैं, बंद करने का मतलब ये जैसे सतह है, ये कैसी दिख रही तुम्हें, एक वृत्त दिख रहा है, इधर भी एक वृत्त बनेगा, इधर भी, ये भी एक वृत्त बनेगा, ये भी एक वृत्त बनेगा, आर त्रिज्या का तुम्हें दोनों तरफ एक ये वृत्त दिख रहा है, तो इधर से भी बंद कर दो, इधर से भी, मतलब ये भी एरिया ले लो, ये भी एरिया कैसे ले लो, इसको बंद कर लो तो ये भी एरिया जोड़ लो, इसको बंद कर दो तो ये भी एरिया जोड़ लो। तो ये जब तुम इनके क्या करते हो, इनके ऊपरी सतह और निचले सतह के आप क्या करते हो, क्षेत्रफल, जो वृत्त के क्षेत्रफल है, इसको भी वक्र पृष्ठ के क्षेत्रफल के साथ ऐड कर लेते हो तो वो पूरे संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल हो जाता है। मतलब ये हुआ कि केवल वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल जो सतह का क्षेत्रफल होता है, संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल वो होता है जो जगह खुली होती है, खोखली होती है, इनको भी आप बंद कर दो। ये भी बंद कर दिया इधर से भी और ऊपर से भी बंद कर लिया। जब दोनों ओर से हमने बंद कर लिया तो इस वृत्त का भी क्षेत्रफल ले लो, इस वृत्त का भी क्षेत्रफल ले लो, तो इनको वक्र पृष्ठ के क्षेत्रफल के साथ जोड़ के जब लिख दोगे तो ये पूरे संपूर्ण वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल हो जाता है। इसे संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल भी बोलते हैं। यही हमारे पास बस अंतर और कोई अंतर नहीं। आयतन का मतलब यही होता है कि इसको अगर हम बंद कर दें और इसमें हम पानी भरें तो कितना पानी आ सकता है, कितनी इसकी मात्रा लेने की क्षमता है, वो इस मात्रा जो होती है वही आयतन होता है। वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या हो जाएगा? वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल हमारे पास बेलन का जो हमारे पास वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है वो हमारे पास होता है two pi R H, two pi R H, ये वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है। संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होता है? देखो टू पाई आर एच तो रहेगा ही जो वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल है, प्लस हमारे पास क्या आएगा, ये वृत्त का क्षेत्रफल और ये वृत्त का क्षेत्रफल। वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है? पाई आर स्क्वायर, तो एक ये एक ये, तो दो पाई आर स्क्वायर हो जाएगा, ठीक, क्योंकि दोनों है ऊपर नीचे। यहां से आप टू पाई आर कॉमन ले लो तो ये बचेगा एच प्लस आर, ये इसका हो जाता है वक्र पृष्ठीय संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल, ठीक। आयतन हमारे पास क्या होता है? आयतन हमारे पास पाई आर स्क्वायर एच होता है, ये हमारे पास बेलन का आयतन होता है। ये हो गई बेलन की बात, ठीक है, याद रहेगा। ये याद करने की ट्रिक भी है एक प्रकार से अगर समझा जाए। ऐसे ही शंकु की बात कर लें तो शंकु में क्या होता है, शंकु जैसे समझने की अगर चीज समझो, जैसे बर्थडे की कैप होती है हम लोगों की, सबके हैप्पी बर्थडे में देखा होगा एक वो कैप आती है जो हैप्पी बर्थडे वाली कैप होती है, वो एकदम शंकु शेप की होती है, वो बेस्ट एग्जाम्पल है शंकु का। तो वो शंकु का जो शेप होता है उसमें क्या होता है, अगर हमें इसका वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल लिखना है तो इसका निचला सिरा खोखला होता है, मतलब जो टोपी ऐसे रखते हो तो निचला सिरा पूरा खोखला होता है ना, तो आप वक्र पृष्ठ का जब क्षेत्रफल लिखोगे तो केवल टोपी के चारों ओर, ये पूरी अगर इसकी कैनवास की बात करो, इस टोपी की पूरे चारों ओर की तुम बात कर लो, वो इसका वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल होगा। इसमें भी हमारे पास क्या होगी, दो चीजें हो जाएंगी, क्योंकि इसमें जहां पर खोखला कुछ होता है वहां पे आता है संपूर्ण पृष्ठ। अब यहां पर ये निचला सिरा जो होता है वो इसका खोखला होता है, टोपी का निचला सिरा क्या होता है, खोखला, और वो वृत्त की शेप का होता है। आप ऐसे पलटा के देखो तो आपको वृत्त दिखता है ना, तो ये वृत्त की शेप का होता है। तो संपूर्ण पृष्ठ लेंगे तो इसको निचला वाला सिरा जोड़ देंगे और क्षेत्रफल में एक इसमें हो जाएगा वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल इसका होता है, और दूसरा होता है संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल, संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल, ठीक, और तीसरा होता है इसका आयतन। देखो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल इसका पाई आर एल होता है। एल क्या है? एल ये तिर्यक ऊंचाई है, आर हमारे पास क्या है, इसकी त्रिज्या है। एल आप निकालोगे कैसे सर? एल स्क्वायर बराबर हम लिख सकते हैं पाइथागोरस प्रमेय से। देखो तुम्हें ऊंचाई एच पता है, आधार आर पता है, लंब पता है, आधार पता, कर्ण नहीं निकाल सकते। एल स्क्वायर बराबर हो जाएगा H square plus R square. तो यहां से एल की वैल्यू आप निकालते थे अंडर रूट के अंदर H square प्लस का आर स्क्वायर से यहां से एल आ जाएगा। एल हमारी तिर्यक ऊंचाई होती है, ठीक, ये एल हमारी क्या होती है, तिर्यक ऊंचाई होती है, ठीक। संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होगा, देखो वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल तो लेना ही पड़ेगा पाई आर एल, और प्लस तुम्हें वृत्त का क्षेत्रफल, निचला एक वृत्त है ना, जैसे बेलन में दो वृत्त थे, यहाँ पर एक वृत्त है, तो सिंपल पाई आर स्क्वायर और ले लो। यहां से तुम पाई आर बहुत ज्यादा कॉमन ले सकते हो, तो ये एल प्लस आर हो जाएगा, ठीक, ये हो जाएगा। आयतन तुम्हें पता होना चाहिए एक बटे तीन पाई आर क्यूब होता है, ठीक, पाई आर स्क्वायर एच. तो हमारे पास ये शंकु के हमारे पास क्या हो जाएगा, वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल होता है, शंकु का हमारे पास संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल होता है, और शंकु का हमारे पास क्या होता है, आयतन होता है एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच. यहां तक क्लियर सभी को? चले आगे। अब अगर हम बात करें आगे, शंकु के बाद बचता है गोला और अर्धगोला। गोला और देखो गोला में क्या अंतर है, देखो गोला और थोड़ा वृत्त में थोड़ा अंतर स्पष्ट कर लो। आपको पता है कि गोला जो हमारे पास वृत्त होता है वो दो विमी आकृति होती है। इसका मतलब क्या है दो विमी आकृति, और गोला त्रिविमी आकृति होती है। इसका मतलब क्या है कि गोला जो होता है, जो वृत्त होता है, इसको हम कागज पे बना सकते हो, मतलब टू डी सरफेस पे बना सकते हो। जैसे बोर्ड है, बोर्ड भी एक टू डायमेंशनल है, एक्स और वाई अक्ष है, केवल एक्स अक्ष है और वाई अक्ष है, मतलब यहाँ पर एक्स, ये एक्स अक्ष है और ये वाई अक्ष है। तो एक्स अक्ष और वाई अक्ष पर जब आप कोई आकृति को बनाते हो उसे हम दो विमी ज्यामिति कहते हैं, उसे दो विमी आकृतियां कहते हैं, जिन आकृति को बनाते हो। तो ये जो वृत्त है ये हमारे पास दो विमी है, दो विमी है क्योंकि यहां पर हमें दिख रहा है कि इसको हमने एक सिंपल सरफेस पे बनाया है, जबकि आपके पास जो गोला होता है वो त्रिविमी आकृति होती है। जैसे इस पे बना है, ये एक्चुअल में है वृत्त ही, लेकिन बताने के लिए कि ये गोला है तो हमने गोले की शेप में रखा है, तभी इसको देखो ऐसे भी दिखाया गया है कि ये हमारे पास त्रिविमी आकृति है। कैसे समझोगे, फॉर एग्जाम्पल जनरल लाइफ में समझो, जैसे आप मान लो एक सिक्का लिया आपने और सिक्का रख के आपने उसको चारों ओर से ऐसे घुमा दिया, तो वो जो सरफेस पे बनाओगे वो क्या बनेगा, वृत्त बनेगा। गोला क्या है, जैसे कि तुम्हारी बॉल है, जैसे फुटबॉल है या क्रिकेट की बॉल है, तो फुटबॉल है जैसे, वो एक त्रिविमी आकृति। उस फुटबॉल का तुम अगर रखो ऐसे इस पे और तुम बनाना चाहो फुटबॉल बन जाएगी, नहीं बनेगी ना। फुटबॉल एक्चुअल में दिखेगी क्या इस पे बोर्ड पे बनाने पे, नहीं। तो थ्री डी इमेज हो सकती है, या आप उसको ऐसे एज्यूम कर सकते हो कि उसमें कुछ उभरापन भी है, तो वो थ्री डी आकृति में है। तो ये हमारे पास एक गोला है, बेसिक बात ये है, गोला और वृत्त में बेसिक अंतर यही है और कुछ नहीं। तो गोला और वृत्त अलग अलग चीजें हैं, दोनों में अंतर याद रखना, तुम लोग पढ़े भी थे, शायद नाइन्थ क्लास में होता भी था ये टॉपिक। अब यहां पर क्या करते हैं, दोनों की बात कर लेते हैं। अब इसमें कोई खोखला एरिया, एरिया तो है नहीं, पूरा गोला है, मतलब चारों ओर से बंद है, तो केवल पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा इसका, कोई संपूर्ण पृष्ठ उसकी बात नहीं करेंगे, पृष्ठीय क्षेत्रफल, क्योंकि कोई खोखला हिस्सा नहीं इसमें। तो गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल जो हमारे पास होता है वो क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर, और इसका जो आयतन होता है गोले का वो होता है चार बटे तीन पाई आर क्यूब, ये इसका आयतन होता है। अब हम अर्ध गोले पर आओ, तो इसको गोले को तुमने आधा काट दिया, जब गोला तुम एक बॉल लो फुटबॉल को, उसको आधा काट दो, तो उसको आधा जब काट दोगे, अब तुम्हारे पास क्या हुआ, ये सरफेस बची इसकी और ये इधर खोखला हिस्सा बचा, उसमें अंदर चला जाएगा ना हाथ, इतना खोखला हिस्सा बचा ना जब बॉल को आप काट कर दोगे। तो इस बार यहाँ पर अगर तुम देखो तो यहाँ पर खोखला हिस्सा भी आ गया और ये सरफेस आ गई, नीचे वाला जो हिस्सा होगा वो पूरी सरफेस हो गई उसकी वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल। और जब तुम ये इसको भी जोड़ दोगे, जो ऊपर काटा उसको तुम बंद करके जब ले लोगे तो संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल हो जाएगा। अब यहाँ पर क्या हुआ, कुछ खोखला भाग भी आ गया, तो दोनों क्षेत्रफल ले लिए जाएंगे। तो यहां पर क्या होगा, अर्धवृत्त में एक तो होगा वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, पूरा क्षेत्रफल कितना था फोर पाई आर स्क्वायर, आधा कितना बचेगा, दो से भाग कर दो तो टू पाई आर स्क्वायर, ठीक। अब अगर इसका संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल लिखें, इसमें संपूर्ण आ जाएगा ना, क्योंकि ऊपर वाला गोला क्या हुआ, खोखला हो गया। संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल, संपूर्ण पृष्ठ का जब तुम क्षेत्रफल लिखोगे तो आपको पता है ये अर्धगोला वाला जो क्षेत्रफल है वक्र पृष्ठ, वो तो लेना ही है, टू पाई आर स्क्वायर तो लेना ही है जो इसका है। अब साथ में क्या लोगे, पाई आर स्क्वायर भी, क्योंकि ये हमारे पास क्या है, एक वृत्त बनना है, तो वृत्त का क्षेत्रफल भी ले लोगे पाई आर स्क्वायर, या गोले का भी लिखो तो भी पाई आर स्क्वायर ही होता है। तो यहां से हो जाएगा pi r square, two pi r square, three pi r square हो जाएगा। ये आ जाएगा इसका संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल। तीसरा बचता है आयतन। तो आयतन क्या होता है, पूरा आयतन होता है चार बटे तीन पाई आर क्यूब, ये हो जाएगा दो बटे तीन पाई आर क्यूब, ये इसका आयतन होता है। ये बेसिक बेसिक से फार्मूले हैं जो हमें याद होने चाहिए, जो हमारे पास आकृतियों के फार्मूले हैं जो मैंने यहां पर लिख दिए। ठीक, सभी को ये फार्मूले क्लियर हैं, कोई दिक्कत तो नहीं, किसी को कोई समस्या तो नहीं है भाई यहां तक? ठीक, वेरी गुड, यहां तक सबको बात क्लियर है। अब चलते हैं आगे। अब सीधे मैं क्वेश्चन से स्टार्ट करता हूं अपनी प्रैक्टिस। पहले क्वेश्चन नंबर दो है, जो एक्सरसाइज का दूसरा क्वेश्चन लिया है मैंने, पहली एक्सरसाइज का जो दूसरा क्वेश्चन है उसको पहले सॉल्व करते। कुछ क्वेश्चंस में तुम्हें डायग्राम दिए होंगे, कुछ में हमें खुद से बनाने होंगे। मैं स्टार्ट करता हूं, ठीक, पहले बेसिक से चलेंगे और अच्छे अच्छे क्वेश्चन सारे करेंगे। कह रहा है कोई बर्तन एक खोखला, देखो क्या लिखा है, कोई बर्तन एक खोखले अर्धगोले का आकार का है। ठीक है, एक बर्तन है वो अर्धगोले के आकार का है, ठीक है, जिसके ऊपर एक खोखला बेलन अध्यारोपित है। एक हमारे पास बर्तन था जो अर्धगोले की आकृति का था, कुछ इस प्रकार की आकृति का था। एक हमारे पास अर्धगोले की आकृति का एक बर्तन था, ये हमने मान लिया कि अर्धगोले की आकृति का एक हमारे पास ये बर्तन था। ठीक, कोई दिक्कत तो नहीं यहाँ तक, ये हमारे पास कोई बर्तन था, ठीक, यहां तक मान लिया। कटोरा एक प्रकार से घर पे होता है सभी की, तो एक प्रकार से बॉल है ये, बाउल, कटोरा है एक हमारे पास। फिर हमारे पास क्या कह रहा है कि इसके ऊपर एक खोखला बेलन अध्यारोपित है, तो इसी के ऊपर एक अध्यारोपित बेलन, अध्यारोपित मतलब उसी के ऊपर रख दिया गया है, तो यहां पर एक बेलन इसके ऊपर रख दिया गया है। इसके ऊपर मैं बेलन एक बना देता हूं, मेरे डायग्राम पे ना जाना तुम लोग, अच्छा डायग्राम बनाना भाई।
ठीक, ये हमारे पास हमने क्या किया, इसके ऊपर एक बेलन रख दिया, ये हमने डायग्राम बना लिया। चलो फिर भी ठीक ठाक है, काम चल जाएगा अपना। अब देखो क्या क्या इसमें दिया गया है। कह रहा है कि अर्धगोले का व्यास 14 सेंटीमीटर है। जो ये अर्धगोले का व्यास है, ये ये पूरा व्यास जो है ये 14 सेंटीमीटर का हमें क्वेश्चन में गिवन है। ठीक, कोई दिक्कत नहीं, 14 सेंटीमीटर है, ऊपर लिख देते हैं इसको। ये हमें 14 सेंटीमीटर का गिवन है कि ये पूरा जो व्यास है ये 14 सेंटीमीटर का है। ठीक, बेलन की कुल ऊंचाई, बर्तन की कुल ऊंचाई, ये पूरा जो बर्तन बन गया इसकी कुल ऊंचाई 13 सेंटीमीटर की है। ये पूरी ऊंचाई जो है इसके साथ ले लो अगर तो 13 सेंटीमीटर है। ठीक, diagram neat and clean proper बनाओगे फिर समझोगे। कह रहा आंतरिक पृष्ठीय क्षेत्रफल, इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या है, खोखला बेलन है, वक्र पृष्ठ के क्षेत्रफल निकालना है, आराम से वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल निकालेंगे। हमें क्या क्या चीजें चाहिए, हमें वक्र पृष्ठ के क्षेत्रफल निकालने के लिए, इसका मतलब इस पूरी आकृति का क्षेत्रफल निकालने के लिए क्या क्या कौन से क्षेत्रफल चाहिए, दो क्षेत्रफल चाहिए, एक तो बेलन का क्षेत्रफल चाहिए, एक अर्धगोले का क्षेत्रफल चाहिए। मैं लिखता हूं पहले हमें क्या क्या चाहिए वो चीज लिखो। मैं लिखता हूं यहां पर किसका, बर्तन का पृष्ठीय क्षेत्रफल, पृष्ठीय क्षेत्रफल कैसे निकलेगा सर, जब हम क्या करेंगे, जब हम क्या करेंगे इस बेलन के क्षेत्रफल में अर्धगोले का क्षेत्रफल जोड़ देंगे, क्योंकि बेलन और अर्धगोले दोनों से मिलकर यह पात्र बना है, बर्तन बना है, तो बेलन का क्षेत्रफल प्लस अर्धगोले का क्षेत्रफल, अर्धगोले का क्षेत्रफल, दोनों को ऐड करना पड़ेगा, कोई ऑप्शन है नहीं। अच्छा, बेलन का क्षेत्रफल हमारे पास क्या है, बेलन का क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है सर, बेलन का जो क्षेत्रफल का फार्मूला होता है वो हमारे पास होता है, बेलन का क्षेत्रफल का फार्मूला होता है टू पाई आर एच। ठीक, वक्र पृष्ठ की बात हो रही, लिख देते हैं बेलन का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, लिख दो यहाँ पे ताकि दिक्कत ना रहे। बेलन के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, ठीक, इसका भी लिख लो, अर्धगोले का भी। प्लस अर्धगोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल।
ठीक, दोनों को जोड़ देंगे। बेलन का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल टू पाई आर एच और अर्ध गोले का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल हमारे पास क्या होता है, टू पाई आर स्क्वायर. ठीक, ये हमारे पास होता है टू पाई आर एच और ये हमारे पास होता है टू पाई आर स्क्वायर, ये हमने देखा अभी टू पाई आर स्क्वायर. ठीक है, अब यहाँ से क्या हो सकता है, यहाँ से अगर तुम देखो पहले जब भी ऐसे तुम फार्मूला लिख लो तो डायरेक्ट वैल्यू ना पुट करने लगो, जो देखो इसमें कॉमन निकल सकता है, त्रिज्या की बात हो रही होगी, पाई कहीं कॉमन निकल रहा हो, कहीं ऊंचाई कॉमन निकल रही होगी, तो उनको कॉमन ले लो। टू पाई आर पूरा कॉमन आ जाएगा तो टू पाई आर कॉमन ले लो, ये बचेगा एच प्लस आर. ठीक, यही तो बचेगा। अब हमें क्या क्या चीजें चाहिए, हमें यहाँ पर एच चाहिए। एच क्या है, ये बेलन के वक्र पृष्ठ मतलब बेलन की ऊंचाई चाहिए। ठीक, एक तो हमें एच चाहिए, एच मतलब ये बेलन यहां से मान लो, ए, दूसरे पेन से कर देते हैं, इससे कर देते हैं, यहां से ये ऊंचाई चाहिए पूरी। ऊंचाई कैसे निकलेगी ध्यान से देखना। ये पूरी अर्ध गोले की अगर त्रिज्या की बात करें तो अर्ध गोले की व्यास की बात करें तो 14 सेंटीमीटर दिया गया है। जो अर्ध गोले का व्यास है वही बेलन का व्यास होगा, तो बेलन की त्रिज्या भी वही होगी। ये पूरी 14 है तो ये पूरी कित, ये कितनी होगी, 7 सेंटीमीटर होगी। ये बात हमें पता है, ये 14 है तो ये 7 होगी त्रिज्या इसकी, क्योंकि व्यास 14 दिया गया है तो ये 7 होगी। और अर्ध गोले की ये त्रिज्या अगर 7 है तो ये कहीं भी मिलाओ, चाहे इधर मिलाओ चाहे इधर मिलाओ चाहे नीचे मिलाओ, हर जगह ये 7 7 7 होगी, क्योंकि त्रिज्या है तो हर जगह ये क्या होगी, हर जगह इसकी वैल्यू 7 होगी। मतलब यहां पर अगर हम इसको नीचे भी मिलाते हैं तो ये वैल्यू जो भी है ये भी हमारे पास कितनी होगी, 7 सेंटीमीटर की होगी। ठीक, ये 7 सेंटीमीटर होगी। ये पूरी हमारे पास कितनी है सर, पूरी हमारे पास 13 है। देखो बेलन और ये पात्र को मिला के 13 है, ये 7 हो गई, तो इतनी कितनी हो जाएगी सर, इतनी हम आराम से लिख सकते हैं कि ये 13 है, ये 7 है, तो ये हमारे पास कितनी हो जाएगी, 6 सेंटीमीटर की हो जाएगी। ठीक, डायग्राम पे नहीं जाना कि सर 7 छोटा लग रहा है, ये 7 है। ठीक, ये ना सोचना कि सर ये 7 छोटा है 6 बड़ा लग रहा है, वो रफ ऐसा डायग्राम है इस वजह से है। बाकी ये 7 है, ये 6 है, तभी कुल 13 है हमारे पास। ठीक, तो ये हमारे पास क्या मिल गई, ये हमें एच मिल गया, बेलन की एच मिल गई ये हमारे पास 6 सेंटीमीटर की, बस उसी की जरूरत थी, बाकी तो सब है हमारे पास। वैल्यू रखना स्टार्ट करो, आप रखोगे 2 पाई की वैल्यू रख लो, बाईस बटे सात रखो या तीन दशमलव एक चार रखो, कोई दिक्कत नहीं, कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग रखना, बाईस बटे सात ज्यादा सही रहेगी। आर की वैल्यू भी देखो यहाँ पर 7 ही है, आर हमारे पास क्या है, त्रिज्या है, आर 7 है, और यहाँ पर एच हमारे पास कितना निकला, 6। यहाँ पे लिख सकते हो कि यहाँ पे लिख देना कि एच बराबर कितना है, एच बराबर है 6 सेंटीमीटर और आर बराबर कितना है, 7 सेंटीमीटर। सभी की वैल्यू यहाँ पर रखी रहे। आर हमारे पास कितना हो जाएगा, 7। सॉल्व करो, 7 से 7 तो कट गया, बाईस दूना चौवालीस, सात छंग तेरह, तेरह चौको बावन और तेरह चौको बावन और पाँच सत्तावन, पाँच सौ बहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि क्षेत्रफल है। यह आपका आंसर हो जाएगा, दैट्स योर आंसर. आसान है क्वेश्चन, क्वेश्चन बिल्कुल टफ नहीं है, आराम से सारे लोग क्वेश्चंस लगा लोगे, बस ध्यान से देखना है, फार्मूले याद होने चाहिए, एक तो फिगर हमें पता होना चाहिए कि कहाँ पर क्या है। हमें पता है कि यहाँ पे ये अर्धगोले की बात हो रही, तो ये चौदह सेंटीमीटर है, तो ये हमारे पास सात सेंटीमीटर होगा और ये भी हमारे पास सात सेंटीमीटर होगा। चाहे इधर लिखो चाहे इधर लिखो, हर जगह सात होगा। तो इसलिए हमने यहाँ पर इसकी ऊंचाई निकाल ली, ऊंचाई निकाल ली, बेलन की ऊंचाई की बात थी। तेरह पूरी ऊंचाई ना लेना, क्योंकि बेलन की ऊंचाई की बात हो रही थी, बेलन के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल। ठीक है, चले आगे, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, राशिद को, ये बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन, उदाहरण इसके बहुत अच्छे दिए गए पहले से, पहला भी उदाहरण अच्छा है, दूसरा भी अच्छा है। राशिद को, क्योंकि मतलब इसमें थोड़ी कैलकुलेशन अच्छी है, राशिद को जन्मदिन के उपहार के रूप में एक लट्टू मिला जिस पर रंग नहीं किया गया था, ठीक, वह इस पर अपने मोमियो रंगों से रंग करना चाहता है, ठीक, तो अपने रंग, उसके पास मोमियो वाले रंग है, मोम वाले नहीं रंग होते थे, वो वाले रंग है इसके पास, और उससे रंग करना चाहता है। बाकी दोनों लाइनों का ऊपर की कोई मतलब नहीं, हमारे लिए कोई उसके लिए यूजफुल नहीं है। नीचे की तीन लाइनें पढ़ो जो काम किए हैं। कह रहा है एक लट्टू एक शंकु के आकार का है, ये फिगर हमें दिया गया है कि लट्टू जो है ये शंकु के आकार का है, दिख रहा है तुम्हें, जिसके ऊपर एक अर्धगोला अध्यारोपित है, इसके ऊपर अर्धगोला ये अध्यारोपित कर दिया गया, ठीक। आकृति बारह दशमलव छह में दिख रहे लट्टू की पूरी ऊंचाई पांच सेंटीमीटर है, पूरी पांच सेंटीमीटर है, व्यास तीन दशमलव पांच सेंटीमीटर है। उसके द्वारा किए गए, किए जाने वाले रंगों का हमें क्या करना है, यहां पर क्षेत्रफल ज्ञात करना है, पाई की वैल्यू बाईस बटे सात लेना है, ठीक। स्टार्ट करते हैं, देखो बात समझो, वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल निकालना है, सीधी सी बात है, क्योंकि हमें उसकी जो रंगेगा तो अंदर थोड़ा रंगेगा, लट्टू है तो ऊपर ऊपर रंगेगा, मतलब उसका पृष्ठ केवल रंगेगा, तो पृष्ठ रंगेगा मतलब कि सिंपल वक्र पृष्ठ की बात हो रही है। तो यहां पर आप देखो क्या क्या चीजें हमें चाहिए होगी, हमें जो निकालना है पहले हम लिखते हैं सीधे, हमें जो निकालना है सीधे वही लिखते हैं। कह रहा है कि इसके द्वारा किए गए रंगों वाला क्षेत्रफल हमें करना है, ठीक है। तो हम आकृति का सीधे क्षेत्रफल लिखते हैं, आकृति का जो आकृति हमें दी गई है इस आकृति का क्षेत्रफल, तो आकृति का जो क्षेत्रफल होगा वो किससे मिलकर बनी है आकृति? सर एक तो शंकु है, एक अर्धगोला है, जैसे पिछले बेलन और क्या था अर्धगोला, ऐसे यहां पर शंकु और अर्धगोला है। तो शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल और प्लस का हमारे पास क्या हो जाएगा, शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल और प्लस अर्धगोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, अर्धगोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, वक्र पृष्ठीय पूरा लिखना है प्रॉपर, ऐसे लिखना कोई दिक्कत नहीं है, कैलकुलेशन ज्यादा नहीं है, ठीक। इससे स्पष्ट होगा ना कि कैसे क्या है। अब देखो शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला होता है पाई आर एल, अर्धगोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है टू पाई आर स्क्वायर, ये पाई आर एल होता है वो टू पाई आर स्क्वायर होती है। यहां से अगर हम देखें तो पाई आर हमारे पास कॉमन आ जाएगा, ये बचेगा एल प्लस टू आर, ठीक, ये बच जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। क्या क्या निकालना है भाई, एक तो आर चाहिए, त्रिज्या वो निकल आएगी आराम से क्योंकि व्यास दिया गया है, तीन दशमलव पांच सेंटीमीटर का ये व्यास है, तो त्रिज्या इसकी आधी हो जाएगी, वो तो निकल आएगी। एल, एल क्या होती है, तिर्यक ऊंचाई, ये जो ऊंचाई होती है ये एल होती है, ये हमारे पास सर एल होती है, ये एल होती है, तो ये एल चाहिए। आर और एल दो ही चीजें चाहिए। देखो एल निकालने के लिए आपके पास फार्मूला है, उसमें एच की जरूरत पड़ेगी, मतलब एच भी निकालना पड़ेगा। आप ध्यान से देखो, पहले तो आर देखो, आर आराम से निकल आएगा। अगर हम यहां से ऐसा करते हैं, इसको ऐसे लिख लेते हैं, तो ये एच चाहिए और ये आर तुम्हें आराम से पता है कि आर कितना हो जाएगा, पूरी तीन दशमलव पांच है, पूरी तीन दशमलव पांच है, तो तीन दशमलव पांच बटे दो जो होगी वो आर हो जाएगी। तो आर जो हमारे पास ये होगी वो तीन दशमलव पांच बटे दो हो जाएगी। ये बात तो क्लियर है। तुम्हारे पास आर है, एल तुम्हें निकालना है, एच कैसे निकलेगी, एच भी निकल आएगी। अब वही बात आ गई जैसे कि हमने यहां पर किया था कि चाहे सात इधर हो चाहे सात नीचे हो, सेम ऐसे यहां पर क्या होगा, चाहे सात तुम इधर ले लो और चाहे तुम ये बोल दो कि सात ये ऊपर, ए, ये तीन दशमलव तीन दशमलव पांच बटे दो इधर ले लो, चाहे तीन दशमलव पांच बटे दो इधर ले लो, हर जगह त्रिज्या है, चाहे इधर लो तो भी तीन दशमलव पांच बटे दो, इधर लो तो भी तीन दशमलव पांच बटे दो, इधर लो तो भी, इधर लो तो भी, हर जगह तीन दशमलव पांच बटे दो ही होगी ना, ये बात तो हमें स्पष्ट है। तो अगर ये तीन दशमलव पांच बटे दो त्रिज्या है तो ये भी तीन दशमलव पांच बटे दो त्रिज्या होगी, और ये तीन दशमलव पांच हो जाएगी अगर, ये भी हमारे पास कितनी हो जाएगी, तीन दशमलव पांच बटे का दो सेंटीमीटर। ये हमारे पास क्या है, आर है, ये आर हमारे पास निकल आएगी त्रिज्या। पूरी पांच है, ये तीन दशमलव पांच है, तो हम एच निकाल सकते हैं, तो हम एच निकालते हैं, मैं इधर लिखता हूं, साइड में लिख लेता हूं, एच निकालते हैं, यहां पे साइड में निकाल देना। एच बराबर क्या हो जाएगा सर, पूरी हमारे पास कितनी है, पांच, ठीक, पांच में से अगर हम उस त्रिज्या को माइनस कर दें, इस पूरी पांच में से इस त्रिज्या को माइनस कर दो तो ये एच आ जाएगा, ठीक, क्योंकि पूरी पांच है, और तीन दशमलव पांच को निकाल दो तो ये एच मिल जाएगा। तो तीन दशमलव पांच बटे दो को निकाल दो, क्योंकि तीन दशमलव पांच तो व्यास है, बटे दो भी करना पड़ेगा ना त्रिज्या के लिए। तो एच बराबर कितना आ जाएगा, दस माइनस तीन दशमलव पांच बटे दो, तो यहां से एच आ गया हमारे पास कितना, एच आ गया सर छह दशमलव पांच सेंटीमीटर। अब तुम्हारे पास क्या है, एच है और आर भी है, आर हमें पता ही कितना है, आर हमारे पास तीन दशमलव पांच बटे दो सेंटीमीटर है, ये भी दो है, बटे में दो इसका भी नहीं लगाया, पहले इसका बटे का दो तो लगा लो। और आर हमारे पास कितना है, तीन दशमलव पाँच दो। गंदी कैलकुलेशन होने वाली है दशमलव वाली, बाकी कोई दिक्कत नहीं। अब तुम्हें निकालना क्या है, एल, तो मैं एल यहीं पे निकाल रहा हूँ साइड में ही, चाहे एल दूसरी जगह निकाल सकते हो, इसको हम बाद में भी लिख सकते थे, लेकिन इसलिए लिखा इसको क्योंकि समझ आ जाता कि क्या क्या चीजें हमें एक्चुअल में चाहिए। इसको अब थोड़ा सा साइड में कर लेते हैं।
ठीक, अब यहां पर हम क्या करते हैं, एल निकालते हैं। तो एल बराबर क्या होता है, अंडर रूट के अंदर एच स्क्वायर और प्लस का आर स्क्वायर, ठीक, क्योंकि आपको पता है कि सर ये अगर आर है ये एच है तो ये हमारे पास लंब हो गया, ये कर्ण है ना, एच का स्क्वायर प्लस आर स्क्वायर बराबर एल स्क्वायर होता है। तो एल अगर निकालेंगे तो अंडर रूट इधर चला जाएगा, तो एल बराबर क्या हो जाएगा, अंडर रूट के अंदर एच स्क्वायर। एच की वैल्यू हमारे पास क्या है, छह दशमलव पाँच बटे दो का होल स्क्वायर, और ये हमारे पास क्या हो जाएगा, तीन दशमलव पाँच बटे के दो का होल स्क्वायर। इसको अगर तुम सॉल्व करते हो, मैं अभी डायरेक्टली लिख दे रहा हूँ, कैलकुलेशन में थोड़ा डायरेक्ट कर दे रहा हूँ, कैलकुलेशन तुम लोग कर लोगे मुझे पता है। तो अगर तुम यहाँ से एल की वैल्यू निकालते हो तो एल की वैल्यू तुम्हें कितनी मिल जाती है, थ्री पॉइंट सेवन सेंटीमीटर की लगभग वैल्यू आ जाती है। इसको सॉल्व कर लेना, थ्री पॉइंट सेवन सेंटीमीटर आता है मुझे याद है, तो मैंने थ्री पॉइंट सेवन सेंटीमीटर डायरेक्ट लिख लिया, कैलकुलेशन थोड़ा टाइम नहीं लिया है तो मैं कैलकुलेशन कर देता। गुणा करोगे आराम से आएगा, पैंसठ स्क्वायर कर लेना, फिर आप दो बटे दो नीचे चार आएगा, सेम वैसे ही निकल आएगा, तो तीन दशमलव सात सेंटीमीटर निकल आएगा। अब तुम्हारे पास एल है, आर है, सब कुछ है, वैल्यू रखो, सीधे रखना प्रारंभ करो। मैं यहाँ पर वैल्यू रखना स्टार्ट करता हूँ। पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, आर हमारे पास कितना है, आर हमारे पास है तीन दशमलव पांच बटे का दो, एल हमारे पास कितना है, एल अभी निकाला तीन दशमलव सात प्लस दो गुणे आर हमारे पास कितना है, तीन दशमलव पांच बटे का दो। इसको थोड़ा सॉल्व कर लो, मान लो दो से इसको काट दो तो ग्यारह हो जाएगा, सात पना पैंतीस होता, दशमलव लगाओगे जीरो दशमलव पाँच आ जाएगा, दो से दो ये कट जाएगा, तो यहाँ से कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा ग्यारह पच्चे पचपन मतलब पाँच दशमलव पाँच, और अंदर ब्रैकेट में आ जाएगा सात पाँच बारह दो तीन तीन नौ एक दस, ठीक। ए, सात पाँच बारह क्या कर रहे हो, एक सेकंड रुको, गुणा है, जोड़ना है, सही तो है, सही तो है, जुड़ा तो था, सात पाँच बारह के दो हासिल लगाए, तीन और तीन छः एक सात, सात दशमलव दो आएगा, ठीक, जोड़ दिया। अब इसका गुणा कर लो तो ये कितना आ जाएगा, मैं एक बार गुणा कर देता हूँ, बहत्तर गुणे पचपन, पाँच दूना दस, पाँच सत्ते पैंतीस, एक छत्तीस, फिर जीरो छः तीन, मतलब जीरो छः नौ, उनतालीस दशमलव छः आ जाएगा। ये हमारे पास कितना आ जाएगा, उनतालीस दशमलव छः, यहाँ से आ जाएगा उनतालीस दशमलव छः, क्षेत्रफल है सेंटीमीटर स्क्वायर, ये आपका आंसर हो जाएगा।
थोड़ा कैलकुलेशन अच्छी थी इसमें, बाकी क्वेश्चन करना सेम उसी पैटर्न से, ठीक है। बेलन का क्वेश्चन इसलिए आसान हो गया था क्योंकि इसमें डायरेक्टली सारी चीजें थी, एच आर सब हमें डायरेक्टली मिल गया था ऐसे ही जोड़ घटा के। यहाँ पर इस कैलकुलेशन की थोड़ा ज्यादा यूज था, ये जो हमने एल निकाली है, मतलब कि तिर्यक ऊंचाई जो निकाली है, जब भी शंकु का क्वेश्चन आएगा और अगर तिर्यक ऊंचाई की बात होती है तो ये जरूर याद रखना कि तिर्यक ऊंचाई हम कैसे निकालते हैं। एल बराबर अंडर रूट के अंदर H square plus R square लगाओगे, ये हमारे पास तिर्यक ऊंचाई आ जाएगी। जब आपके पास तिर्यक ऊंचाई होगी फिर आपके पास सारी चीजें आप आंसर आराम से निकाल सकते हो। अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है। तो ये क्वेश्चन है हमारे पास, देखो शंकु को जब हमने अध्यारोपित किया, मतलब शंकु के ऊपर एक अर्धगोला अध्यारोपित किया, एक बार हमने बेलन के ऊपर किया, ठीक। अब आगे अगर चलते हैं, जैसे ये क्वेश्चन है, ये भी प्यारा क्वेश्चन है, क्या कह रहा है ये क्वेश्चन, अगर चले, कह रहा है दवा का एक कैप्सूल, अच्छा दवा का कैप्सूल सभी लोगों ने देखा होगा घर पे, मतलब कभी ना कभी कहीं तो आया ही होगा, देखा होगा। तो दवा का जो कैप्सूल है वो बेलन के आकार का है, ये दवा का कैप्सूल बना है। तो कोई इसको थोड़ा सा अगर इसका शेप ऐसा कर लिया जाए तो और अच्छे समझ में आएगा। देखना, मान लो, अरे इसमें व्हाइट से रेड से कर दिया, कुछ इस प्रकार का होता है ना दवा, है ना, ऐसा ही तो होता है, ठीक। इस प्रकार का तुमने देखा होगा दवा, ये बीच वाली लाइन का कोई मतलब नहीं, ये कैप्सूल है एक प्रकार से, ठीक। कैप्सूल में क्या होता है, ये बीच में बेलन होता है और इसके दोनों ओर क्या होता है, एक अर्धगोला होता है। थोड़ा एज्यूम करने की कोशिश करो तो बीच में तुम्हें एक बेलन दिखेगा, इधर साइड से भी एक अर्धगोला होगा, इधर साइड से भी एक अर्धगोला लगा दिया गया, तो ये कैप्सूल का एक प्रकार से शेप ले लेता है। यही हमें क्वेश्चन में गिवन है, ठीक। कह रहा है कि जिसके दोनों सिरों पर एक एक अर्धगोला लगा हुआ, यहां पे भी अर्धगोला लगा है, इधर भी अर्धगोला लगा, ठीक। देखिए आकृति बारह दशमलव दस में दिख रही है, पूरे कैप्सूल की लंबाई चौदह एम एम है, चौदह एम एम का कैप्सूल है, चौदह मिलीमीटर का, और उसका व्यास पांच एम एम है, पांच एम एम का इसका व्यास है। इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है, ठीक है, ज्ञात करते हैं। वही हमें वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल ही निकालना है क्योंकि इसकी ऊपरी सतह का ही क्षेत्रफल निकलेगा। तो यहां से क्या हो जाएगा, बेलन का, यहां से यह आकृति जो है ये पृष्ठीय क्षेत्रफल हम सीधे लिखते हैं, पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो पृष्ठीय क्षेत्रफल कैसे निकलेगा इस आकृति का, वो हमारे पास सर बराबर होगा किसके, बेलन का क्षेत्रफल, बेलन का क्षेत्रफल और प्लस का हमारे पास क्या हो जाएगा, अर्धगोले का क्षेत्रफल।
अर्धगोले का क्षेत्रफल, अर्धगोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, वक्र पृष्ठीय लेना है दोनों में, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब तुम्हें पता है, यहां से बात समझो, अब ये अर्धगोला है लेकिन दो अर्धगोले हैं तो दो से गुणा कर लेना, बस दो से गुणा क्यों हुआ है, क्योंकि हमारे पास सर दो अर्धगोले, एक अर्धगोला ये, एक अर्धगोला ये, तो दो गुणे अर्धगोले का हमारे पास क्या हो जाएगा, क्षेत्रफल हो जाएगा। सीधी सी बात ये है। इसको थोड़ा सा इधर कर लेते हैं, ये प्लस और ये हो जाएगा दो गुणे हमारे पास अर्धगोले का क्षेत्रफल। इसको ऐसे ब्रैकेट लगा दो, स्पष्ट हो जाएगा। ठीक, अब देखो पृष्ठीय क्षेत्रफल हम लिख रहे हैं, देखो बेलन का क्षेत्रफल हमारे पास होता है टू पाई आर एच और अर्धगोले का क्षेत्रफल होता है, ये हमारे पास अर्धगोले का जो क्षेत्रफल होता है वो two pi r square, two pi r square होता है। तो यहां से क्या हो जाएगा, two pi r h plus ये हमारे पास हो जाएगा फोर पाई आर स्क्वायर. क्या क्या कॉमन आ जाएगा, टू पाई आर कॉमन ले लो तो ये बचेगा h plus two r, h plus two r. अब क्या क्या चाहिए तुम्हें, अब इससे स्पष्ट हो जाएगा तुम्हें क्या क्या चाहिए। एक तो आर चाहिए, आर किसका चाहिए, आर तुम्हारे पास त्रिज्या है, आर चाहे इसका लिखो अर्धगोले का चाहे बेलन का लिखो, दोनों बातों का मतलब एक है। वो कैसे निकलेगा आपको पूरी पता है, ये पांच एम एम है, तो आप अगर इसका आर लिखना चाहो तो आराम से लिख सकते हो कि सर जो इसमें आर होगा ये आर कितना हो जाएगा सर, आर बराबर यहां से डायरेक्ट लिख सकते हैं सर ये दो पॉइंट पांच एम एम हो जाएगा। ठीक, आर इसका क्या हो जाएगा, दो पॉइंट पांच एम एम का हो जाएगा, लिख सकते हैं ना, इधर लिख देते हैं थोड़ा, तो आर बराबर दो दशमलव पांच एम एम। ठीक, अब क्या चाहिए और एच चाहिए। अब देखो फिर से वही बात, पूरी एच कितनी है, चौदह एम एम की है। ठीक, अब तुम्हें यह पता, यहां पर एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है, दो बातें ध्यान रखना कि ये दो दशमलव पांच है तो इधर भी दो दशमलव पांच होगी, ये भी दो दशमलव पांच होगी और ये भी दो दशमलव पांच होगी भाई, क्योंकि ये भी तो अर्धगोला है। ठीक, ये भी दो दशमलव पांच है, कोई दिक्कत नहीं। तो ये भी दो दशमलव पांच एम एम है, ये भी दो दशमलव पांच एम एम है, पूरी चौदह है। हमें किसकी चाहिए, बेलन की, मतलब बेलन मतलब समझ रहे हो, यहां से यहां से यहां तक की चाहिए तुम्हें, केवल यहां से यहां तक की। तो ये भी हिस्सा निकाल दो, ये भी हिस्सा निकाल दो, दो दशमलव पांच ये भी निकाल दो, दो दशमलव पांच ये भी निकाल दो, तब बेलन की तुम्हें ऊंचाई मिलेगी, एक प्रकार से लेटी हुई ऊंचाई जो है। तो दशमलव पांच, दशमलव पांच मतलब पांच एम एम निकाल दो, चौदह से पांच एम एम निकाल दो, कितना बचेगा, नौ एम एम। तो ये ऊंचाई कितनी बची, नौ एम एम की। ये आर कितनी है, दो दशमलव पांच एम एम। बस यहाँ पे लिख लो कि हमारे पास सर आर जो है वो है दो दशमलव पांच एम एम त्रिज्या जो है, और एच जो है वो नाइन एम एम है। सभी की वैल्यू यहां पर पुट कर दो, आंसर आ जाएगा। रखो, बस यही करना है और कुछ नहीं करना। दो आर कितना ले लें, आर हमारे पास कितना है दो दशमलव पांच, एच, एच हमारे पास कहाँ है नौ, दो गुणे आर, आर हमारे पास कितना है दो दशमलव पांच, ठीक, ये हमारे पास कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दो दशमलव पाँच गुणे दो, तो पाँच हो जाएगा, नौ पाँच चौदह हो जाएगा, तो यहाँ से हो जाएगा, ये हो गया दो गुणे बाईस गुणे दो दशमलव पाँच बटे सात, और ये हमारे पास कितना हो जाएगा गुणे में, ये पाँच और नौ, नौ पाँच चौदह हो जाएगा, तो सात से इसको काट लोगे, सात दूना चौदह, और कुछ हो जाएगा, दो पंच, ये दो का दो दशमलव पाँच में करेंगे पाँच, पाँच दूना दस, मतलब दो सौ बीस आ जाएगा, ठीक है, दो सौ बीस एम एम स्क्वायर, ये इसका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर कैप्सूल का जो तुम्हारे पास एरिया था, वक्र पृष्ठीय एरिया, वो निकल आया कितना, दो सौ बीस एम एम स्क्वायर का। बस समझने की बात यही थी जो डायग्राम में मैंने यहाँ पे बताई। फार्मूले आसान है, फार्मूले याद रखो, डायरेक्ट क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। क्वेश्चन से बिल्कुल नहीं घबराना है, एकदम आराम से सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे तुम लोग, ठीक है। सबको क्लियर है, समझ में आ रहा है? किसी को कोई डाउट तो नहीं लग रहा है कि सर क्या चल रहा है? आसान है ना क्वेश्चन, इतना कोई टफ नहीं है, तो ज्यादा डिटेल में क्या अपना फार्मूला रखो, अपना आराम से आंसर पाओ। तुम्हें फिगर में दिख ही रहा है कि कैसे क्या करना है, यहाँ से मैं सारी चीजें स्पष्ट है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन, अच्छा ये क्वेश्चन बढ़िया है। कह रहा है कि कोई तंबू एक बेलन के आकार का है जिस पर एक शंकु अध्यारोपित है। एक हमारे पास क्या है, एक तंबू है, बेलन के आकार का है, मतलब कुछ इस प्रकार का है। बेलन आकार बना दो पहले, मान लो ये हमने बेलन ले लिया, ये बेलन है, ठीक, इसमें बेलन का शेप नहीं है, चलो कोई नहीं, ठीक है, ऐसे ही बना लेते हैं। एक बेलन है हमारे पास, ठीक, जिस पर एक शंकु अध्यारोपित है, इस पर एक शंकु अध्यारोपित है, ये हमने शंकु अध्यारोपित कर दिया। तंबू का आकार बन गया, देखा होगा आपने तंबू। लोग कैंपिंग करते हैं तो वहां पर हिल स्टेशन पे जाके क्या करते हैं, ऐसे कैंपिंग करते हैं, मतलब एक ऐसे तंबू लेके जाते हैं, फिर वहां पे बनाते हैं जाके पहाड़ों पे, है ना। तंबू के हमारे पास क्या होता है, जैसे पुरानी कुछ देखोगे कोई राजा महाराजाओं से पहले जब किसी उस पर हमला करते थे तो हमले से करने से पहले उसके बाहर जो जो उनका महल होता था उससे बाहर वो मैदान जो होता था वहाँ तंबू बना के रहने लगते थे। इसी प्रकार के तंबू बना लेते थे कि नीचे हमारे पास एक बेलन है और ऊपर शंकु का शेप है, उसी का यहाँ गणित में उपयोग है। देखो क्या आगे कह रहा है, यदि बेलनाकार भाग की ऊंचाई और व्यास क्रमशः दो दशमलव एक एम और चौदह मीटर है। बेलनाकार भाग की ऊंचाई, ठीक, बेलनाकार भाग की ऊंचाई कहाँ है, थोड़ा दूसरा पेन यूज कर लेते हैं। ये ये हमारे पास कितनी है, ये हमें दी गई है दो दशमलव एक मीटर, ठीक, और चार मीटर का इसका व्यास है, जो टोटल ये व्यास दिया गया है ये हमारे पास चार मीटर का है, ठीक, ये दोनों ऊपर नीचे दोनों तरफ ये चार मीटर है, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। आगे आओ, शंकु की तिर्यक ऊंचाई दे दी, बहुत बड़ी चीज दे दी इसने, दो दशमलव आठ मीटर की शंकु की तिर्यक ऊंचाई दे दी, ठीक।
तो इस तंबू से बनने वाले, बनने, बनाने में प्रयुक्त कैनवास का क्षेत्रफल, कैनवास समझ रहे हो, ये जो कपड़ा तिरपाल जो लगाया जाता है, तिरपाल बोलते हैं उसे, जो बनाने के लिए ये कपड़ा लगा होगा ना, इसे तिरपाल लगा होगा, ये तंबू को बनाने के लिए कुछ आवरण जो लगा होगा, बाहरी आवरण, इसी को कैनवास बोल रहे हैं। जो ये तंबू वाला जो एक प्रकार से कपड़ा लगा है उसमें, उसी कैनवास का क्षेत्रफल कह रहा है। उसका कैनवास मतलब उसका पृष्ठ का पूरा क्या चाहिए, इसका क्षेत्रफल चाहिए। साथ ही पांच सौ रुपए प्रति मीटर स्क्वायर की दर से प्रयुक्त होने वाला कैनवास की लागत, जो उसमें कैनवास लगा है, जो कपड़ा वो लगा है, वो पांच सौ रुपए मीटर की लागत का, मीटर स्क्वायर लागत, मतलब प्रति मीटर स्क्वायर पर पांच सौ रुपए पड़ते हैं, ठीक, प्रति मीटर स्क्वायर पर। इससे प्रयुक्त कैनवास की लागत है। ध्यान दीजिएगा कि तंबू के आधार को कैनवास से ढका नहीं गया। आधार मतलब ये कैनवास से ढका नहीं गया, मतलब खोखला है, समझ रहे हो, आधार में कैनवास नहीं लगा है, तो मतलब हम इसका वक्र पृष्ठ लेंगे, संपूर्ण पृष्ठ नहीं लेंगे, क्योंकि आधार मतलब जब ढक देते हैं, नीचे से बंद कर देते हैं, वहां पर भी कपड़ा लगा देते तो संपूर्ण पृष्ठ लेते, क्योंकि हमने बताया था अभी। अब आधार नहीं ढका है मतलब कि खुला है, तो वहां पे कोई तंबू का वो कैनवास नहीं लगेगा, नहीं लगेगा तो उसको नहीं लेना है। अगर हम इसका क्षेत्रफल टोटल निकाल लें, एक का हमें पता है कि प्रति मीटर स्क्वायर का पांच सौ रुपए लग रहा है, जितना आएगा उसमें पांच सौ से गुणा कर देंगे तो पूरा क्षेत्रफल निकल आएगा। चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है कैनवास का क्षेत्रफल, ठीक। लिखते हैं हम कैनवास का क्षेत्रफल, कैनवास का, कैनवास का क्षेत्रफल। कैनवास का अगर तुम्हें क्षेत्रफल चाहिए तो तुम्हें किसका किसका क्षेत्रफल चाहिए, बेलन का और शंकु का। बेलन का क्षेत्रफल प्लस शंकु का क्षेत्रफल, बेलन का क्षेत्रफल भी चाहिए और शंकु का क्षेत्रफल भी चाहिए, ठीक, कोई दिक्कत नहीं, निकालेंगे। बेलन का क्षेत्रफल का फार्मूला, सर बेलन के क्षेत्रफल का फार्मूला होता है two pi r square, two pi r h, r square नहीं, टू पाई आर एच। शंकु का क्षेत्रफल होता है पाई आर एल। कॉमन क्या मिलेगा सर, मिल जाएगा टू पाई मिल जाएगा, पाई नहीं मिलेगा, टू नहीं मिलेगा, पाई और आर मिल जाएगा, ले लो, क्या बचा, टू एच प्लस का एल। क्या क्या चीजें चाहिए तुम्हें, देखो एल है तुम्हारे पास, ये तुम्हारे पास क्या है, तिर्यक ऊंचाई एल है, एच मतलब कि इसकी ऊंचाई बेलन की दो दशमलव पांच एक मीटर की दी गई है, हमें एच दी गई है, बेलन की ऊंचाई भी पता है, आर, आर भी है यार तुम्हें, क्योंकि यहां से दिया गया है चार मीटर है, सब कुछ तो है, क्या दिक्कत है। ये चार है, ये चार है तो ये कितना होगा, दो होगा, दो मीटर का होगा ना, क्योंकि आधा दो मीटर होगा। वही शंकु की त्रिज्या है, वही बेलन की त्रिज्या है, दोनों त्रिज्याएं सेम है। शंकु की त्रिज्या आर ना है, यही तो होगी आर, तो वही हमारे पास आर है ये, ठीक। तो हमारे पास आर दो मीटर, सब वैल्यू रख दो यहाँ पर, चल तो रख दो फिर। पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, आर हमारे पास कितना है भाई दो, टू, एच हमारे पास कितना है दो दशमलव एक, प्लस का एल हमारे पास कितना है दो दशमलव आठ, ठीक, ये हो जाएगा बाईस बटे सात गुणे दो, कैलकुलेशन कर लेना यार, चार दशमलव दो और ये हो जाएगा दो दशमलव आठ, ये हमारे पास सात ही बन जाएगा ना, बाईस बटे सात गुणे दो और गुणा आ जाएगा चार दो छः और एक सात, सात से सात कट जाएगा। देखो कट जाता है, कैलकुलेशन थोड़ा ध्यान से करना, आगे कुछ ना कुछ कट ही जाता है। बाईस दूना आ गया चौवालीस और ये आ जाएगा चौवालीस मीटर स्क्वायर का कैनवास का क्षेत्रफल। ठीक, चौवालीस मीटर स्क्वायर क्या आ गया, इस कैनवास का क्षेत्रफल आ गया। हमें अब चाहिए लागत, लागत निकाल देते हैं साइड में। लागत आपको पता है प्रति मीटर स्क्वायर की लागत दी गई है 500, हमें कितने की निकालनी है चौवालीस, तो कुल लागत आ जाएगी चौवालीस गुणे पाँच सौ, तो पाँच चौको बीस और पाँच चौको बीस दो बाईस और दो जीरो और लगा दो, इतने रुपए की लागत आ जाएगी। ये इतने रुपए की लागत आ गई, बाईस हजार रुपए लागत लगेगी जब आप इस तंबू को तैयार करेंगे। क्लियर सभी को? कोई डाउट कोई समस्या हो तो बताओ। आसान से क्वेश्चन है एकदम, आराम से सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे, कुछ भी ऐसा नहीं है, कोई भी रॉकेट साइंस नहीं। आराम से फार्मूले याद रखो, वैल्यू रखो, सारी वैल्यू तुम्हें ऐसी ही निकालनी है। आधी चीजें दी जाएंगी, कुछ चीजें तुम्हें बस थोड़ा सा दिमाग करके निकालनी होगी। अभी तुम्हें मान लो यहाँ पे एल ना दिया होता, सीधे समझो क्वेश्चन में कभी कभी ऐसा हो सकता है कि यहाँ पे एल ना देता, तो तुम कैसे निकालते इसकी, कुछ ना कुछ लेकिन एक्स्ट्रा दे देता, वो हो सकता है इसकी पूरी ऊंचाई दे देता, समझ रहे हो, इस पूरी तंबू की ऊंचाई दे देता कि इस पूरी तंबू की ऊंचाई तुम्हारे पास पांच मीटर की है। अब तुम्हें यह पता था कि बेलन की ऊंचाई चार मीटर है, पूरी तुम्हें पता होती पांच मीटर है, तो ये तुम्हारे पास कितनी हो जाती, ये तुम्हारे पास ये चार है, ये पूरी पांच होती तो ये एक मीटर निकल आती, ये एक है, ये दो है, तो ये वैल्यू हम निकाल लेते फिर एल, वही लंब का स्क्वायर आधार का स्क्वायर बराबर होता है कर्ण के स्क्वायर के, तो एल निकाल लेते। इसी में सब में घुमाएगा, इससे ज्यादा कुछ एक्स्ट्रा नहीं करेगा, इन्हीं में घुमाने के तर्क के क्वेश्चन पूछेगा, आपको सारी चीजें पता है, इसी के अकॉर्डिंग क्वेश्चन सॉल्व करना है। ठीक है, चले आगे, सातवां क्वेश्चन हो गया। अब इसके बाद अगर देखें, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, कह रहा है नवा क्वेश्चन एक जो है, कह रहा है लकड़ी के एक ठोस बेलन के, कह रहा है लकड़ी के एक ठोस बेलन के प्रत्येक सिरे पर एक अर्धगोला खोदकर निकालते हुए, समझ रहे हो, लकड़ी का एक ठोस बेलन था, इसमें क्या किया उसने, एक ही अर्धगोला के शेप में, ऐसे ठोस गोला था उसमें अर्धगोला के शेप का ऐसे काट के निकाल लिया, बाहर निकाल लिया, ये मटेरियल ऐसे बाहर निकाल लिया, ऐसे नीचे से निकाल लिया दोनों साइड से। ठोस ऐसे समझो कि ऐसा तुम गट्टक ले लो, एक बेलन शेप के ऐसे कोई पेड़ होता है जैसे, तो ऐसे काटा ऐसे काटा, एक ये बेलन हो गया। अब इसमें से क्या किया, ऊपर से एक अर्धगोला निकाल लिया, एक नीचे से अर्धगोला निकाल लिया, तो ऐसा कुछ शेप तुम्हें मिल जाएगा, मिल जाएगा ना, कोई दिक्कत तो नहीं, डमरू की तरह। अब क्या कह रहा है, एक वस्तु बनाई गई, ठीक है, वस्तु बनी जो बारह दशमलव ग्यारह में तुम्हें दिख रही है। यदि बेलन की ऊंचाई दस सेंटीमीटर है, इस बेलन की ऊंचाई हमें दी गई है कि बेलन की जो ऊंचाई है वो दस सेंटीमीटर है, ये पूरी ऊंचाई हमें दी गई है, कितनी है, दस सेंटीमीटर।
ठीक, 10 सेंटीमीटर है। आगे कह रहा है आधार की त्रिज्या 3.5 सेंटीमीटर है। ये आधार की जो हमारे पास यहाँ पर त्रिज्या है, ये जो त्रिज्या दी गई है यहाँ पे, ये ये आर बराबर 3 सेंटीमीटर है, ठीक, 3.5 सेंटीमीटर की है, 3.5 सेंटीमीटर है, ठीक। तो इस वस्तु का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल हमें ज्ञात करना। देखो सबसे इंपॉर्टेंट बात इसमें क्या थी, यहां पर लिखा है संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो तुम्हारे दिमाग में सबसे पहले यही आएगा कि बेलन का भी संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल लगेगा और अर्धगोले का भी संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल लगेगा। लेकिन ऐसा नहीं है, देखो लिखा होने से नहीं लेना देना, समझो थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाओ। संपूर्ण पृष्ठ का मतलब क्या होता है कि जब हम निचले सिरे का भी क्षेत्रफल निकालें, ऊपर सिरे का भी क्षेत्रफल निकालें, मतलब ये बंद कर दे, इस बेलन को दोनों सिरे से ऐसे बंद कर देते तो संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल होता है कि जो ऊपर वृत्त बनता उसका क्षेत्रफल निकालते, नीचे वाला। लेकिन यहाँ पर बंद नहीं है आकृति। तुमने देखा कि आकृति को क्या किया गया, जैसे वो जो गट्टक ली गई, गट्टक को ऊपर से खोद लिया गया, खोद लिया गया, गया तो वो खोखला हो गया ना ऊपर का हिस्सा, नीचे से भी खोद लिया गया अर्धगोले के रूप में तो नीचे भी खोखला हो गया। तुम सिर्फ अज्यूम कर पा रहे हो कि ऊपर भी उसमें एक गड्ढा है, नीचे भी एक गड्ढा है, तो जब वो गड्ढा है तो मतलब कि वो खुला एरिया है, तो वो बंद तो है नहीं। अगर ये चीज सील होती, पैक होती, बंद होती, तो इसका संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल निकलता। जैसा कि इसमें क्वेश्चन में ये लिखा है कि संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात करो, तो संपूर्ण पृष्ठ का तुरंत फार्मूला ना लगा लेना, थोड़ा अज्यूम करना दिमाग से कि यहाँ पर सर संपूर्ण पृष्ठ का मतलब ये नहीं है कि वो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल की बात कर, संपूर्ण पृष्ठ मतलब कि इस पूरी आकृति का तुम्हें क्षेत्रफल निकालना है, ना कि संपूर्ण तुम्हें फार्मूला वाला संपूर्ण क्षेत्रफल वाला फार्मूला लगाना है। लगेगा वक्र पृष्ठ का ही क्षेत्रफल, क्यों? क्योंकि तुम्हें दिख रहा है कि यहां पर भी खोखला है और यहां पर भी खोखला है। अगर ये दोनों सिरे खोखले हैं, ये खोखला और ये दोनों खोखले हैं, तो आप क्या करोगे, आप यहां पर आपको पता है कि बेलन के अंदर क्या है, यहां पर ये अर्धगोले तुम्हें दिख रहे हैं और वो भी क्या किया गया है, निकाल लिया गया है। मतलब इस बेलन के क्षेत्रफल से क्या किए गए हैं, ये दोनों अर्धगोले निकाल लिए गए, ठीक। आप बेलन के क्षेत्रफल से क्या करोगे, दोनों अर्धगोलों को निकालोगे, तो इसके अकॉर्डिंग क्षेत्रफल का फार्मूला यहां पर लगेगा, ना कि ये ऐसा ना सोचना कि यहां पे संपूर्ण पृष्ठ लिखा है तो संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल लगेगा, ठीक है। तो सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। इसको ऐसे और समझ सकते हैं, एक चीज और समझो, देखो कि जैसे कि ये हमारे पास क्या था, एक बेलन था, मतलब ऐसे ठोस बेलन एक था, उससे उसने क्या किया, दो अर्धगोले ऐसे, अर्धगोले की शेप की दो आकृतियां ऐसे खोदकर निकाल ली। तो बेसिक जो बात हुई, ये जो बेलन था ये हमारे पास ठोस तो रहा नहीं, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल लिखा जरूर है, लेकिन अगर आप थोड़ा दिमाग लगाओ तो समझो कि यहां पर हमें देखो तो जो वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल का मतलब होता है जो सतह तुम छू सकते हो, जहां पर तुम ऐसे इस सरफेस को जो टच कर सकते हो, तो तुम ये बेलन की सरफेस को टच कर लोगे जो बाहर की आवरण है, और ये अर्धवृत्त को जब तुम अंदर हाथ डालोगे तो अर्धवृत्त की ये पूरी सतह को टच कर लोगे, ये भी सतह को टच कर लोगे। ये बंद तो है नहीं, यहां पर भी नहीं क्लोज है, यहां पर भी नहीं क्लोज है, मतलब खोदा गया है। तो एक प्रकार से अगर इसका संपूर्ण पृष्ठीय हमें क्षेत्रफल चाहिए तो हम बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे और दोनों अर्धगोलों का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे और तीनों को जोड़ देंगे। क्यों जोड़ेंगे? क्योंकि इन सारी सतहों को हम छू सकते हैं। पहले ठोस बेलन था हमारे पास, लेकिन उसको खोद दिया हमने, उसको खोखला कर दिया, तो संपूर्ण पृष्ठ तो रहा नहीं, मतलब कि वो हवा खुला एक प्रकार से बेलन, तो बेलन का वक्र पृष्ठ लिया। और अर्धगोले की सतह भी छू सकते थे, अंदर से भी छू लो, ऐसे भी छू लो, तो उसका भी वक्र पृष्ठीय ही क्षेत्रफल लिया जाएगा, ना कि संपूर्ण पृष्ठ। तो थोड़ा क्वेश्चन में ध्यान रखना कि संपूर्ण पृष्ठ लिखा होने का मतलब ये नहीं है कि संपूर्ण पृष्ठ वाला आप फार्मूला लगाओ, आप थोड़ा सोच लेना कि क्वेश्चन क्या कह रहा है, फिर उसके बाद संपूर्ण पृष्ठ के अकॉर्डिंग क्वेश्चन सॉल्व करना। आप सॉल्व करते हैं इसे। अब आपको पता है हमें क्या ज्ञात करना है, वस्तु का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है। वस्तु का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, इसका फार्मूला हमारे पास क्या हो जाएगा, इसमें हो जाएगा बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल और प्लस का हमारे पास हो जाएगा दो अर्धगोले, दो अर्धगोलों का क्षेत्रफल, ठीक, दो गुणे अर्धगोलों का क्षेत्रफल, मतलब इसका भी पृष्ठीय क्षेत्रफल ही लिया जाएगा, या फिर वक्र अर्धगोलों का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल लिख दो जिससे अंतर स्पष्ट रहे, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक। अब फार्मूला लगा दो। अब तुम्हें पता है कि बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल तुम्हारे पास क्या होता है, बेलन का जो हमारे पास वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है वो टू पाई आर एच होता है, प्लस दो गुणे अर्धगोले का पृष्ठीय वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल हो जाएगा टू पाई आर स्क्वायर, ठीक। तो यहां से हमारे पास कितना हो जाएगा, यहां से टू कॉमन ले लो, पाई कॉमन मिल जाएगा, आर कॉमन मिल जाएगा, ये बचा एच प्लस टू आर, ठीक, एच प्लस टू आर बच जाएगा। सभी की वैल्यू रख दो, सारी वैल्यू है तुम्हारे पास। देखो अब तुम्हें मान लो पूरा व्यास आर दिया गया ना, डायरेक्टली आर दिया गया, ऊंचाई एच भी दी गई, सब तो डायरेक्टली दिया गया है, रखो वैल्यू। तो दो पाई की वैल्यू हो गई बाईस बटे सात, आर की वैल्यू हमें कितनी दी गई है तीन दशमलव पांच, और एच की वैल्यू हमारे पास है दस और दो गुणे तीन दशमलव पांच, ठीक। अब ये कैलकुलेशन यार कर लेना, सात पना पैंतीस हो जाएगा, जीरो दशमलव पाँच हो जाएगा, और ऐसे ही कैलकुलेट कर लेना भाई, ये कैलकुलेट कर लेना, मीटर स्क्वायर में इसका पूरा वस्तु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल आ जाएगा, इसको कैलकुलेट कर लेना, ठीक है। तो गुणा भाग तो कर ही सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं, सिंपल है कैलकुलेशन, आसान है। बस ये बात यहाँ पर ध्यान रखने की थी, इसलिए मैंने ये क्वेश्चन लिया था कि शब्द यहाँ पर संपूर्ण पृष्ठीय आया था, तो केवल शब्दों पर नहीं जाना, थोड़ा कॉमन सेंस यूज करना कि कैसा क्वेश्चन में क्या फिगर है और क्या कह रहा है, और दोनों में अंतर हमें स्पष्ट कर लिया है कि वक्र पृष्ठ का मतलब क्या है और संपूर्ण पृष्ठ का मतलब क्या है। ये नाइन्थ में भी पढ़ा था, लेकिन हमने यहाँ पर भी उतना ही डिटेल में समझा दिया ताकि दोनों में अंतर स्पष्ट कर सको। संपूर्ण पृष्ठ का मतलब क्या होता है और वक्र पृष्ठ। अगर ये सिरे दोनों बंद होते तो बेलन का सीधे संपूर्ण पृष्ठ लग जाता, ठीक। या फिर ऐसे खोद का, अगर खोद के निकाला मतलब कि अर्धगोला उसने क्या कर दिया, एक प्रकार से अंदर बना दिया, वो एक प्रकार से ये बाहर बेल अर्धगोला तुम्हारे पास कोई था उसको अंदर ऐसे पहना दिया और सिरा खुल गया तो तुम उसको स्पेस कर, सरफेस को तुम स्पर्श कर सकते हो ना, छू सकते हो ना, तो वक्र पृष्ठ हो गया, ठीक है। ये हमारे पास हो जाएगा नवा नंबर क्वेश्चन। आगे चलते हैं, ये उदाहरण नंबर दूसरा दिया गया। उदाहरण बड़ा अच्छे अच्छे दिए गए थे इसमें। उदाहरण एक पहला हमने किया था राशिद वाला, लट्टू वाला, वो भी अच्छा था क्योंकि इसमें एल निकालने की हमारे पास जरूरत थी। ऐसे ही सेकेंड नंबर उदाहरण दिया गया, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। अब इस क्वेश्चन में हमें क्या कह रहा है कि आकृति बारह दशमलव में दर्शाए गए सजावट के लिए प्रयोग करने वाला एक ब्लॉक है, एक ब्लॉक है, सजावट का एक ब्लॉक है। नीचे हमें दिख रहा है कि नीचे एक घनाभ है और इस हमारे पास <coughs> घन है, मतलब घनाभ कहाँ, क्योंकि पांच पांच सारी भुजाएं हैं। एक घन है और घन के ऊपर हमारे पास एक अर्धगोला अध्यारोपित किया गया। ये अर्धगोला तुम्हें दिख रहा है, अध्यारोपित किया गया, सजावट के लिए है। इसमें एक घन है, ये लिखा भी है, और दूसरा अर्धगोला, एक घन है एक अर्धगोला है। इस ब्लॉक का आधार पांच सेंटीमीटर कोर का है। ब्लॉक का एक कोर जो मतलब भुजा की जो लंबाई है वो पांच सेंटीमीटर है। किनारे वाला एक एज, किनारे वाला एक घन है, ठीक है। उसके ऊपर लगे हुए अर्धगोले का व्यास चार दशमलव दो सेंटीमीटर का है। इसका व्यास तुम्हें दिया गया है फिगर में चार दशमलव दो सेंटीमीटर का है। इस ब्लॉक का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करो। अब बात समझो, यहाँ पर क्वेश्चन में थोड़ी सी समझने की बात है। सबसे पहले दिमाग में मेरे ये आएगा, अगर इसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल हमें चाहिए तो सर हम घन का क्षेत्रफल लगा लेते हैं। घन में तो एक ही क्षेत्रफल होता है, वही सिक्स ए स्क्वायर। और अर्धगोले का तुम्हें दिख रहा है ऊपर, अर्धगोले का क्षेत्रफल इसमें क्या करो, संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल जो होता है उसको ऐड कर दो दोनों को। वैसे गोले को तो स्पर्श करेंगे, अंदर तो देखेंगे नहीं, तो सीधे हम उसका अर्धगोले का भी पृष्ठीय क्षेत्रफल लगा देंगे, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, और दोनों को जोड़ देंगे, जो स्पष्ट सबको ये दिख रहा होगा। लेकिन एक बात थोड़ी सी कॉमन सेंस की लगाओ यहाँ पर, जैसे कि ये ब्लॉक है, थोड़ा एज्यूम करना, जैसे ब्लॉक है मेरे पास, कोई ब्लॉक है यहाँ पे, जैसे कोई यहाँ पे ब्लॉक है हमारे पास, मान लो, एक मिनट देना, ठीक, मान लो ब्लॉक की हमने ये ऊपर वाली सतह ले ली, ठीक, ये ऊपर वाली सतह है तुम्हारे पास, ये ब्लॉक के ऊपर वाली, केवल ऊपर वाला फेस है, फलक, ठीक। इस ब्लॉक पे तुमने क्या किया, एक अर्धगोला ऐसे रख दिया, ठीक, ऐसे अर्धगोला रख दिया। तो तुम अगर एक चीज गौर करो तो जब तुम ब्लॉक का तुम वक्र पृष्ठ, ये ब्लॉक का जब तुम क्षेत्रफल निकालोगे तो ये वाला एरिया तो ढक गया ना अर्धगोले से, इसको तो हम छू नहीं सकते।
जिस एरिया को तुम छू ही नहीं सकते तो इसके अंदर हो गया, ढक गया ना। तो यहाँ से अगर देखा जाए तो जब हम इस केवल घन की बात कर रहे हैं, इस ब्लॉक, इस घन का तुम वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल जब निकालोगे तो इस घन की जो ऊपरी वाली सतह होगा इस पे ये एक क्या बन गया है, एक ये हमारे पास जब इसको ढक देंगे तो नीचे ये क्या बन जाएगा, एक इस पे वृत्त बन जाएगा। यहाँ पर एक इसका क्या बन जाएगा, जब अर्धगोला ऐसे रख दोगे तो इस पर एक वृत्त बन जाएगा। जब वृत्त बन जाएगा तो जब तुम घन के ये वाला हिस्सा जो है जिस पर वृत्त बना है इस पे तो ढका हुआ है, अगर इसकी तुम्हें रंगाई करनी है, सिंपल ऐसे समझो, तुम्हें इस पूरे घन की रंगाई करनी है। अब तुम घन की रंगाई शुरू करते हो, शुरू करते हो, जब यहाँ पर पहुँचते हो तुम इसके अंदर तो नहीं रंगोगे, आप तुरंत उसके जो हमारे पास अर्धगोला है उसके ऊपर रंग लोगे, नीचे तो उसके अंदर तो रंग नहीं लोगे, तो मतलब उस वाले एरिया को हम छू ही नहीं सकते, तो वो एरिया वक्र पृष्ठ के क्षेत्रफल में नहीं लिया जाएगा। आप जब घन का क्षेत्रफल निकालोगे तो इसमें से क्या माइनस करोगे, जो इसके अंदर अर्धवृत्त के कारण जो इसकी सरफेस पे ऊपर वाले फलक पर जो हमारे पास वृत्त बनना है उस वृत्त के क्षेत्रफल को तुम उससे घटा दोगे। तो जब तुम अर्धवृत्त के क्षेत्र, जो ये वृत्त बनना है इस वृत्त के क्षेत्रफल को इस घन के क्षेत्रफल से घटा दोगे तो तुम्हें किसका क्षेत्रफल मिल जाएगा, घन का तुम्हें क्षेत्रफल मिल जाएगा जो तुम स्पर्श करते हो, घन का तुम्हें संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल मिल जाएगा। और ब्लॉक का चाहिए तो उसमें फिर हम क्या करेंगे, अर्धगोले का जो ऊपर ये, ये वाली सरफेस जो है जिसको ऊपर से हम छू सकते हैं, इसमें अर्धगोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल और जोड़ देंगे तो हमारे पास आंसर हो जाएगा। ये ना गलती करना कि आप सीधे लिखना कि घन का क्षेत्रफल और अर्धगोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल दोनों को जोड़ दिया, ये ब्लॉक का क्षेत्रफल हो गया। नहीं, ये थोड़ा दिमाग लगाने की बात है कि जब अर्धवृत्त हम इसके ऊपरी सतह पर हम रख देंगे तो ये क्या करेगा, ये इतना एरिया ढक लेगा, और ढक लेगा तो वो वृत्त का एरिया ढक लेगा, क्योंकि ये नीचे वृत्त होता है अर्धवृत्त के नीचे, और वो वृत्त का एरिया अगर ढक लेगा तो वहाँ पर तो हम स्पर्श कर नहीं सकते, वो उसके वक्र पृष्ठ में शामिल नहीं होगा, वो पृष्ठ से हट गया, तो इसको हमें घटाना पड़ेगा किससे, घन के क्षेत्रफल से। अब लिखता हूँ मैं ब्लॉक का क्षेत्रफल, कैसे लिखोगे, आंसर क्या होगा इसका, मैं इसका फार्मूला बनाता हूँ। ब्लॉक का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक। तो ब्लॉक का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा, घन का क्षेत्रफल, घन का क्षेत्रफल, ठीक। इससे क्या करोगे, घन के क्षेत्रफल से हम माइनस कर देंगे जो सर ये येलो पेन से हमने ये वृत्त दिखाया है, ये जो इसके अंदर वृत्त बनेगा ना, ये वाला, ये जो डॉटेड दिखाया भी गया है, जब इसको रखोगे सतह पर तो इस पे वृत्त बनेगा, इस वृत्त को क्षेत्रफल को हम क्या करेंगे, माइनस कर देंगे, माइनस वृत्त का क्षेत्रफल, और इसमें हम जोड़ देंगे, क्या जोड़ दोगे, जो हमारे पास अर्धवृत्त का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल है, अर्धवृत्त वाला तो जोड़ा ही जाएगा, अर्धवृत्त का <laughs> या अर्धगोला लिखो, वृत्त क्या होता है, अर्धगोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक, ये हमारे पास क्या बन जाएगा, ये इसका फार्मूला बन जाएगा। अब रख दो सारी वैल्यू। देखो घन का क्षेत्रफल तुम्हारे पास क्या होता है, सिक्स इंटू भुजा स्क्वायर, ठीक, भुजा मान लीजिए तो सिक्स इंटू भुजा स्क्वायर हो गया, ठीक, माइनस वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर, ठीक, और अर्धगोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, टू पाई आर स्क्वायर, ठीक, ये हमारे पास हो जाएगा टू पाई आर स्क्वायर. अब क्या करोगे, यहां से हमारे पास हो जाएगा सिक्स इंटू भुजा स्क्वायर, मतलब ये यहां से सीधा इसको भुजा स्क्वायर की वैल्यू रख देते हैं, छह इंटू भुजा हमारे पास कितनी इसकी दी गई, पांच सेंटीमीटर की घन की, तो पांच का स्क्वायर, ये two pi r, pi r square है, ये टू पाई आर स्क्वायर है, तो प्लस का हमारे पास क्या बचेगा, केवल पाई आर स्क्वायर बचेगा, क्योंकि एक इससे कम हो जाएगा, दो है, ये माइनस है, तो ये हमारे पास आ गया छह पंचे, अरे पचम पच्चीस, पच्चीस छह का डेढ़ सौ, तो ये हो गया डेढ़ सौ, और पाई की वैल्यू रख दो बाईस बटे सात आर स्क्वायर। आर हमारे पास क्या है, ये देखो चार दशमलव दो का व्यास दिया गया था, यहाँ पर देखो तो हमें व्यास जो दिया गया था डी बराबर वो चार दशमलव दो सेंटीमीटर था, तो इसकी त्रिज्या निकाल लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर ये अर्धगोले की ही तो बात हो रही है, तो इसकी त्रिज्या आर बराबर हमारे पास कितनी आ जाएगी, चार दशमलव दो बटे दो, मतलब कि आ जाएगी दो दूना चार, दो एकम दो सेंटीमीटर, दो दशमलव एक सेंटीमीटर इसकी त्रिज्या आ जाएगी। रख दो यहाँ पर दो दशमलव एक इंटू दो दशमलव एक, इसका आर स्क्वायर है, ठीक। इसको काट लेना, सात त्रिक इक्कीस होता है, जीरो दशमलव तीन, इसको कैलकुलेट कर लेना भाई, जो भी आंसर आएगा काय में आ जाएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर में। पिछला आंसर काय में आ रहा था, मीटर स्क्वायर में आ रहा था, ये भी सेंटीमीटर स्क्वायर है यार, मीटर लिख दिया था, ठीक। तो सेंटीमीटर स्क्वायर में इसका आंसर आ जाएगा। क्लियर है सभी को? आसान है, बस ये चीज थोड़ा दिमाग रखना, जल्दबाजी नहीं करना, एक बार क्वेश्चन पढ़ना और थोड़ा समझने की कोशिश करना कि ऐसे डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं दे रहा है वो, थोड़ा सा दिमाग लगवाएगा कि ऐसा नहीं कि तुम्हें दिख रहा है कि ये घन है और ये अर्धगोला है तो दोनों का क्षेत्रफल ऐड कर दो, वही इसका संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल। लेकिन कहाँ पर क्या चीजें हो रही हैं, क्या चीज हम स्पर्श कर रहे हैं, थोड़ा फील करना कि हम इसको स्पर्श कर पा रहे हैं, तो इसको वक्र पृष्ठ में लिया जाएगा। जब हम इसको छू ही नहीं पा रहे तो उसका कैसे पृष्ठीय क्षेत्रफल हम निकाल सकते हैं, ये तो एरिया बेकार हो गया ना। अगर खुद से सोचो, अगर तुम्हें रंगने को दे दिया जाए, कोई पुताई वाला भी आएगा तो उसके अंदर थोड़ा इसको हटा के, सजावट का सामान तो बन चुका है, जब ऐसे कोई बनाता है तो अंदर थोड़ा उसके रंगता है या पीछे थोड़ा कोई रंगता है, तो वैसे एक प्रकार से काम हो रहा है, ठीक है। चले आगे। ये बेसिकली जो हमारे पास क्वेश्चंस थे, ये पहली एक्सरसाइज के हमने क्वेश्चंस किए जो हमारे पास फर्स्ट एक्सरसाइज है। काफी सारे मैंने क्वेश्चंस इसके लगवा दिए ताकि काफी अच्छे से प्रैक्टिस हो सके, ठीक।
अब हम आयतन का पार्ट शुरू करने जा रहे हैं, सेकेंड एक्सरसाइज शुरू करने जा रहे हैं। एक एग्जाम्पल लिया है पांचवा नंबर, इन्हीं उदाहरण के माध्यम से फिर एक्सरसाइज के क्वेश्चंस पे चलेंगे। अच्छे अच्छे क्वेश्चंस दिए गए, सभी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस अब आयतन पर आधारित क्वेश्चंस की करेंगे, ठीक है। थोड़ी देर और बैठना है बस, जल्दी अब समझ में आ जाएंगी सारी चीजें, कोई दिक्कत नहीं। मैं बहुत आराम आराम चल रहा हूं ताकि अभी अपने पास टाइम है, रिवीजन का भी खूब सारा टाइम है अगर देखा जाए, क्योंकि अभी एग्जाम जो यूपी बोर्ड के एग्जाम वो तो बहुत लास्ट फरवरी में है और बिहार बोर्ड के एग्जाम भी एक फरवरी से है। अभी हम दिसंबर, मिड दिसंबर के आसपास चल रहे हैं, तो अभी दिसंबर भर पूरा है, तो इसमें जम के रिवीजन का टाइम है, इसलिए मैं थोड़ा डिटेल में ही वन शॉट बना रहा हूँ ताकि ऐसा ना हो कि बहुत जल्दबाजी लगे, ठीक है। ताकि अगर किसी को छोटे मोटे कॉन्सेप्ट अगर कुछ हिले हुए हैं तो वो कस, कस के पकड़ ले, जो डिटेल लेक्चर में भी नहीं पकड़ पाया वो इस माध्यम से पकड़ ले, जिसने कभी नहीं पढ़ा हो वो भी इस वन शॉट से कुछ ना कुछ सीख लेगा, समझ ही लेगा, मतलब उसको भी समझ में आ जाएगा पूरा वन शॉट कि कैसे क्या होते हैं, कैसे क्वेश्चंस लगने हैं, ठीक है। इसलिए मैं थोड़ा डिटेल में चल रहा हूँ, क्वेश्चन प्रैक्टिस के साथ साथ थोड़ा कॉन्सेप्ट भी कोशिश कर रहा हूँ कि आराम से समझ, ठीक है। चलते हैं फिर अगले क्वेश्चन पे। क्या कह रहा है, कह रहा है शांता किसी शेड में एक उद्योग चलाती है, ठीक। शांता है कोई इस उद्योग में, अरे टीन सेट पड़ा हुआ है एक प्रकार से, टीन सेट समझ रहे हो, जैसे कोई फैक्ट्री होती है तो फैक्ट्री में ऐसा देखा होगा तुमने, ऐसा सेट डालते हैं कि ये हमारे पास दीवालें हो गई और उसके ऊपर से ऐसा सेट डाल देते हैं, ऐसा कुछ करके, ठीक। एक बस की आकृति तुम्हें दिख रही होगी, ऐसा सेट समझ सकते हो, ठीक है। कह रहा है यह सेट एक घनाभ के आकार का है, देखो ये घनाभ के आकार दिख रही, घनाभ का आकार है, जिस पर एक अर्ध बेलन अध्यारोपित है, समझ रहे हो। ये तो हमारे पास घनाभ है, दिख रहा होगा तुम्हें, इसको हम देखो ऐसे, ये वाला एरिया, ये वाला एरिया जो है ये घनाभ का एरिया है, इसके ऊपर जो ये एरिया है, ये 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 हमारे पास क्या है, ये हमारे पास उसके ऊपर जो ऊपर ऐसे ऐसे वाला जो एरिया है, ये अर्ध बेलन, बेलन को बीच से काटा गया और इसके ऊपर ऐसे रख दिया गया, अध्यारोपित कर दिया गया, तो ये बेलन का एरिया है, ठीक। उसके बाद कह रहे हैं देखिए आकृति बारह दशमलव बारह, आकृति हमें क्वेश्चन में गिवन है, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। आगे कह रहा है यदि इस शेड के आधार की विमाएं, आधार की विमाएं हमें दी गई है सात मीटर और पंद्रह मीटर है, मतलब सात मीटर और पंद्रह मीटर समझ रहे हो, ये ये देखो सात मीटर और पंद्रह मीटर, इसकी जो हमारे पास ये लंबाई और ये हमारे पास लंबाई कितनी दी गई है, पंद्रह मीटर, लंबाई चौड़ाई मान सकते हो, तो ये लंबाई सात मीटर दी गई है और इसकी चौड़ाई पंद्रह मीटर दी गई है, ठीक। अब कह रहा है घनाभाकार भाग की आठ मीटर ऊंचाई, ये आठ मीटर ऊंचाई, सात मीटर लंबाई, आठ मीटर पीछे चौड़ाई तुम्हें दिख रही है, अरे पंद्रह मीटर चौड़ाई दिख रही है और आठ मीटर इसकी ऊंचाई दिख रही है, मतलब तीनों भुजाएं इसकी ज्ञात है, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई घनाभ की तीनों चीजें पता है। मैं लिख देता हूं एक बार, मैं लिखता हूं यहां पर, पहले मैं घनाभ के बारे में लिखता हूं, हमारे पास एक घनाभ है और एक अर्ध बेलन है। घनाभ में हमें क्या क्या पता है? देखो सात मीटर पंद्रह, कुछ भी मान सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, लंबाई भी उसको ले सकते हो, दिख भी रहा है, लंबाई सात मीटर है। चौड़ाई जो हमारे पास ब्रीथ है वो हमारे पास पंद्रह मीटर है और ऊंचाई जो है हमारे पास स्मॉल एच वो हमारे पास कितनी है, आठ मीटर की है। ठीक, ऊंचाई में आठ मीटर की दी गई है। ठीक, ये तो घनाभ के बारे में जानकारी है। तो शेड में समावेशित हो सकने वाली हवा का आयतन ज्ञात कीजिए। पुनः यदि यह मान लें कि शेड में रखी हुई मशीनरी 300 मीटर क्यूब स्थान घेरती है तथा शेड के अंदर 20 श्रमिक हैं, जिससे प्रत्येक जीरो दशमलव जीरो आठ मीटर क्यूब के औसत का स्थान घेरता है, तो शेड में कितनी हवा जाएगी? पहले तो ऊपर वाले पार्ट की बात करते हैं, पहले बात समझो, पहले हम यहां तक की बात करते हैं कि पहले हम शेड का आयतन ज्ञात करते हैं, ठीक, फिर नीचे वाले बात करेंगे, अभी उसको समझ लेंगे, पहले उस पर ध्यान ना दो, अभी जितना मैं बता रहा हूं उतना काम करो। आप यहां से इसका आयतन ज्ञात करना, इस पूरी आकृति का आयतन ज्ञात करना है। आयतन ज्ञात करना मतलब क्या है, यहां पे आयतन कैसे पता चल रहा है, यही तो पता चल कह रहा है कि समावेशित हो सकने वाली हवा का आयतन ज्ञात करो। मतलब जब ये शेड ऐसे डाल दिया गया तो इसमें कितनी हवा जा सकती है, या आयतन क्या होता है, जितना जो स्थान घेरती है, मतलब इसमें अगर कुछ भी स्थान घेरे, तुम इसमें कोई सामान रखना चाहो तो कितना सामान आ जाएगा, आप इसमें कुछ भी बोरे रखना चाहो तो कितने बोरे यहां पर लग जाएंगे, जो बोरे स्थान घेरेंगे वो उसका क्या हो जाएगा, आयतन हो जाएगा। तो इस प्रकार से हमें कैसे निकालना होगा, ये घनाभ का आयतन और अर्ध बेलन के आयतन को जब हम जोड़ देंगे तो हमें इस पूरे सेट का आयतन मिल जाएगा। या इसमें कितनी हवा जा सकती है, अगर इसको खुला एकदम ऐसे रखे तो इसमें कितनी हवा भर सकती है, हवा कितना स्थान घेरेगी, उसका आयतन क्या होगा, वो आयतन निकालना पहले पार्ट में। तो हमें उसके लिए क्या चाहिए, हमें सर चाहिए इस घनाभ का आयतन और अर्धबेलन का आयतन। मैं पहले लिखता हूं, मुझे क्या चाहिए, हवा का आयतन चाहिए। पहले पार्ट में हमें हवा का आयतन निकालना है, हवा का आयतन। तो हवा का आयतन बराबर हमारे पास यहां से क्या हो जाएगा, घनाभ का आयतन और प्लस का हमारे पास क्या हो जाएगा, घनाभ का आयतन प्लस अर्ध बेलन का आयतन, अर्ध बेलन का आयतन। ठीक, हमारे पास क्या होगा, घनाभ का आयतन और अर्ध बेलन का आयतन। घनाभ के आयतन का सूत्र क्या होता है, सूत्र देखो सारे याद रखने पड़ेंगे, पाई आर स्क्वायर एच। ठीक, और अर्ध बेलन का आयतन हमारे पास क्या होता है, अर्ध बेलन का जो हमारे पास आयतन होता है, घनाभ का आयतन पाई आर, ये अर्ध बेलन का इधर लिख दिया, घनाभ का आयतन हमारे पास क्या होता है? लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई। और अर्ध बेलन का आयतन होता है, बेलन का आयतन होता है पाई आर स्क्वायर एच, क्योंकि अर्ध बेलन है तो एक बटे दो से आप क्या करोगे, गुणा कर दोगे, दो से मतलब कि भाग कर दोगे, क्योंकि बेलन का आयतन होता है पाई आर स्क्वायर एच और घनाभ का आयतन होता है लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई। लेकिन यहाँ पर देखो दोनों दोनों में एच की बात हो रही है। एक काम ऐसा करो कि जो हमारे पास ये अर्ध बेलन है इसकी ऊंचाई को हम कैपिटल एच से लिख देते हैं, क्योंकि देखो इसकी भी ऊंचाई की बात हो रही, ये घनाभ की भी ऊंचाई की बात हो रही है, और जो हमारे पास अर्ध बेलन होगी इसकी ऊंचाई, देखो ये ऐसा रखा है ना अभी पड़ा पड़ा, अगर इसको सीधा कर दो तो ये ऊंचाई तो हो जाएगी इसकी, ऐसे हम सीधे सीधे कर दे, जैसे ये हमारे पास बेलन है, इस बेलन को हमने ऐसे लिटा दिया और आधा कर दिया तो इसके ऊपर आ गया। अब इसको ऐसे खड़ा करो तो ये पंद्रह मीटर इसकी क्या हो जाएगी, ऊंचाई ही तो हो जाएगी। तो जो इसको हमने कैपिटल एच से लिख दिया अलग अलग दिखाने के लिए, तो यहाँ पर हमें क्या चाहिए, हमें एक तो चाहिए, देखो बेलन की बात करते हैं, अभी बेलन के बारे में हमें कुछ नहीं पता था। एक तो बेलन की हमें क्या चाहिए, बेलन की हमें त्रिज्या चाहिए आर, वो कैसे मिलेगी, इसी फिगर से देखो, जो इस ये हमारे पास है, ये सेड की जो हमारे पास क्या थी, सेड की जो ये लंबाई थी वो इस अर्ध बेलन के लिए क्या हो जाएगा, व्यास हो जाएगा। सात मीटर ये टोटल क्या है, व्यास है। तो अगर हम इसकी त्रिज्या लिखना चाहें तो आराम से हम लिख सकते हैं कि ये सर इसकी ये जो होगी, ये जो होगी ये क्या हो जाएगी, इसकी त्रिज्या। तो त्रिज्या कितनी हो जाएगी, तीन दशमलव पांच मीटर, क्योंकि पूरी सात है तो आधी या इधर आधी लिखो या इधर आधी लिखो, ये तीन दशमलव पांच मीटर हो जाएगी। और जो बेलन की यहाँ पर ये घनाभ की जो हमारे पास ये लंबाई थी, जो हमने या फिर ये मान लो ब्रीथ जो ली थी, बी से हमने लिखा था, ये चौड़ाई जो हमने पंद्रह मीटर लिखी थी, ये बेलन जो हमारे पास घनाभ की चौड़ाई जो थी ये वही सेम चौड़ाई यहाँ पर होगी जो हमारे पास बेलन ऊपर से रखा हुआ है। तो बेलन के लिए जो, जो घनाभ के लिए हमारे पास पंद्रह मीटर चौड़ाई है वो इसकी क्या हो जाएगी, वो इसकी ऊंचाई हो जाएगी जब इसको हम सीधा कर देंगे। तो बस यहाँ पर लिख दो, यहाँ से हमारे पास आर क्या आया अर्ध बेलन के लिए तीन दशमलव पांच मीटर, और इसकी जो हमारे पास ऊंचाई है एच वो हमारे पास पंद्रह मीटर के बराबर है। बस ये याद रखना कि यहाँ पर जो इसकी चौड़ाई है वो इसकी यहाँ पर ऊंचाई है। तो यहाँ पर ये चौड़ाई जो पंद्रह मीटर दी गई थी वो बेलन के लिए क्या हो जाएगी, ऊंचाई हो जाएगी, उसकी हाइट हो जाएगी, क्योंकि इसको बेलन को सीधा करोगे तो ये हाइट के रूप में तो आई जाएगी। अब सब चीजें हैं तुम्हारे पास, वैल्यू रखो, क्या क्या कॉमन आ रहा है, कुछ कॉमन क्या लेना है, इसमें सब में वैल्यू रखनी पड़ेगी। लेंथ, लेंथ हमारे पास कितनी है सात, चौड़ाई पंद्रह, ऊंचाई आठ, प्लस का एक बटे दो, पाई की वैल्यू रख लो बाईस बटे सात, आर हमारे पास कितना है तीन दशमलव पांच, तीन दशमलव पांच का स्क्वायर हो जाएगा, और एच कितना है, एच हाइट कितनी है पंद्रह, तो पंद्रह हो जाएगी। ठीक, सीधी बात ये हो गई। अब भाई इसको कैलकुलेट करना पड़ेगा, इसको कैलकुलेट करने के अलावा कोई ऑप्शन है नहीं। मैं इसको कैलकुलेट करके लिखता हूं, देखो यहां पर कितनी हो जाएगी वैल्यू इसको, क्योंकि इसके कैलकुलेट के आगे हमें यहां पर भी यूज करना है। चलो जितना हो सकता है उतना मैं कर देता हूं। देखो पंद्रह अट्ठे हमारे पास हो जाए एक सौ बीस और बारह सत्ते चौरासी, आठ सौ चालीस आ जाएगा ये।
आठ सौ चालीस प्लस, अब यहाँ से आ जाओ, आ, क्या कटेगा, दो से इसको काट लेते हैं, ये ग्यारह हो जाएगा, सात पना पैंतीस हो जाएगा, तो यहाँ से आ जाएगा प्लस ग्यारह, सात पना पैंतीस जीरो दशमलव पाँच और एक तीन दशमलव पाँच है ही, ठीक, हम्म, और इंटू पंद्रह यही आएगा, ठीक। एक प्रकार से मैं यहीं पे छोड़ देता हूँ, अभी मैं इतना ही कैलकुलेट करता हूँ, बाकी कैलकुलेशन तो और भी करनी चाहिए, लेकिन आप कैलकुलेट कर लेना। मैं इस यहाँ पे इसका लिख देता हूँ, ये हवा का आयतन आ गया, जो भी आएगा ये हवा का आयतन आ जाएगा, और आंसर काय में आएगा, ये सब किसमें चल रहा है, मीटर में चल रहा है, तो मीटर क्यूब में इसका आयतन आ जाएगा। सीधी बात ये समझो, कॉन्सेप्ट समझ लो, कैलकुलेशन तो कर ही लोगे, इसको तो कैलकुलेट कर ही लोगे। तो इसका तुमने क्या किया, घनाभ का आयतन, अर्धबेलन का आयतन, इससे तुमने पूरी टोटल हवा जो इसमें घुस सकती थी वो तुमने निकाल ली। मैं इसको हटा देता हूं, तुमने हवा तो निकाल ली। अब क्वेश्चन में आगे क्या क्या रहा है, देखो पढ़ो फिर से, यहां से आगे पढ़ो। कह रहा है पुनः यदि यह मान ले, अब यह माना गया कि शेड में रखी मशीनरी 300 मीटर क्यूब स्थान घेरती है। इस शेड में जब यह उद्योग लगाया गया, ये फैक्ट्री लगाई गई, तो इसमें 300 मीटर क्यूब का स्थान तो मशीन घेर रही है, ठीक, जिसमें से प्रत्येक 0.08 मीटर क्यूब के औसत का स्थान घेरता है। अच्छा और लिखा है, तथा शेड के अंदर 20 श्रमिक भी हैं, मशीन के अलावा श्रमिक भी हैं जो उनको चलाते हैं, और वो 20 श्रमिक हैं, 20 लोग काम करते हैं, जिसमें से प्रत्येक 0.08 मीटर क्यूब का क्या करता है, स्थान घेर रहा है। तो इस शेड में कितनी हवा होगी? अब समस्या उसने ये क्रिएट कर दी कि ये जो हमने हवा का आयतन निकाला, ये टोटल हवा कितनी आ सकती थी खाली फैक्ट्री में। लेकिन बाद में उसने बताया कि ऐसा है कि इसमें हमने क्या किया है, मशीनें भी लगा रखी हैं, और जो मशीनें स्थान घेर रही हैं वो 300 मीटर क्यूब का घेर रही है, ठीक। और जो हमारे पास श्रमिक है, इसमें 20 श्रमिक है, एक श्रमिक जो स्थान घेरता है वो 0.08 मीटर क्यूब का घेरता है, 20 का अगर निकालना होगा तो 20 से गुणा कर लेंगे। तो ये लोग और स्थान यहां पर घेरते हैं। तो जहां पर मशीन रखी होगी या जहां पर श्रमिक खड़ा होगा, जैसे मैं खड़ा हूं इस कमरे में, तो अगर हवा है तो हवा मेरे अंदर तो नहीं घुस जाएगी, हवा इस स्थान को तो छोड़ देगी ना, इसके अलावा चारों तरफ रहेगी, लेकिन हमारे स्थान पर हवा नहीं आ सकती। अगर हमें इस पूरे से अगर हमें निकाल दिया जाए तो हमें क्या पता चल जाएगा, हमें यह पता चल जाएगा मेरे आयतन को, मतलब पूरे कमरे के आयतन से मेरा जो आयतन है, जो हम स्थान घेर रहे हैं इस जगह, उसको अगर निकाल दिया जाए तो हमें पता चल जाएगी कि इसमें कितनी हवा है टोटल। क्योंकि ऐसा है कि मान लो यहां पर हम हैं, इसके अलावा ये बोर्ड है, तो और भी जो चीजें रखी हैं, अगर इसमें टोटल खाली कमरा की हम पहले आयतन निकाल चुके हैं, अब इसमें से हम किन चीजों का आयतन घटा देंगे, हम अपना आयतन घटा देंगे, इस बोर्ड का आयतन घटा देंगे, चेयर रखी है तो चेयर का आयतन घटा देंगे, तो क्या मिल जाएगा, वो आयतन हमें मिल जाएगा जिसमें खाली हवा केवल है, बस वही यहां पर निकालना है। ये तो हमने टोटल आयतन निकाल लिया जो शेड में पूरे खाली स्थान में हवा आएगी। अब अगर हमें यहां पर निकालना है कि अगर यहां पर जब शेड में कितनी हवा रहेगी तो औसत स्थान घेरती तब शेड में कितनी हवा रहती है, तो शेड में जो होने वाली हवा बची हवा है, तो यहां पर लिखते हैं, मैं लिखता हूं आगे, शेड में बची हवा का आयतन, बची हवा का आयतन। अभी तो हमने टोटल आयतन निकाला था, तो वो कैसे आएगी? वो हमारे पास होगी जो हमारे पास हमने ये टोटल आयतन निकाला है, ये ये हमने टोटल आयतन जो निकाला है, इसको मैं लिख देता हूं फिर से, इसको कैलकुलेट कर लेना भाई, मैं लिख देता हूं यहां पर। इस टोटल हवा का आयतन से आप इससे क्या माइनस करोगे? इससे सर हम माइनस करते हैं कौन सा आयतन, एक सेकेंड रुकना, इससे हम माइनस करेंगे कौन सा आयतन माइनस करोगे? पहले तो मशीन का आयतन, डायरेक्ट आयतन दिया गया है 300 मीटर क्यूब का, मीटर क्यूब लिखा है, आयतन ही लिखा है सीधे, तो 300 माइनस करोगे मशीन का आयतन, और क्या माइनस करोगे? जो स्थान श्रमिक घेर रहे हैं, जो हमारे पास लेबर वहां पर काम कर रहे हैं, जीरो दशमलव जीरो आठ मीटर क्यूब प्रत्येक कितने हैं? 20, तो 20 गुणे जीरो पॉइंट जीरो आठ मीटर क्यूब। अब ये हमारे पास क्या हो जाएगा, वो आयतन आ जाएगा जो हमारे पास टोटल अगर देखा जाए तो टोटल हमारे पास क्या हो जाएगा, वो आयतन निकल आएगा जो केवल हवा जिसमें शेष बची है उस शेड में, ठीक है। तो 20 गुणे ये जीरो ये करेंगे, 20 गुणे जीरो दशमलव जीरो आठ, तो ये एक दशमलव छह आ जाएगा। तो डायरेक्टली हम इसकी जगह एक दशमलव छह लिख दे रहे हैं। ये आपको पता है कि 20 मजदूर हैं और 20 मजदूर, एक मजदूर के द्वारा घेरा गया आयतन जीरो दशमलव जीरो आठ है, तो आठ दूना सोलह हो जाएगा। अब आपको पता है कि यहां से कितना आ जाएगा, एक दशमलव छह आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक दशमलव छह रख दिया। अब इसको कैलकुलेट कर लेना भाई, मैं कैलकुलेट नहीं कर रहा हूं, इसका आंसर जो आएगा वो हमारे पास मीटर क्यूब में निकल आएगा। ये हमारे पास शेड में बची हुई हवा का आयतन आ जाएगा, ठीक है। कर लोगे ना भाई, आसान है यार, कैलकुलेशन कर लेना। मैं ये गुणा भाग करूंगा तो बहुत टाइम लग जाएगा इस वजह से, ठीक है। कैलकुलेशन तो कर ही लोगे, कॉन्सेप्ट समझना इंपॉर्टेंट था कि क्या हो रहा है एक्चुअल में। ये हमारे पास आयतन पर आधारित इसी प्रकार के क्वेश्चन दिए गए हैं। अच्छा क्वेश्चन था उदाहरण में, उदाहरण में बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन दिए गए, इसलिए मैंने उदाहरण भी लिए। अब एक ये क्वेश्चन है, जैसे अगला क्वेश्चन आयतन पर ही क्वेश्चन चलेगा। क्षेत्रफल की बात हम लोगों ने कर ली है। अब आयतन पे जो ये अगला क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा है एक ठोस खिलौने एक अर्ध गोले के आकार का है, ठीक। एक ठोस खिलौना, अभी इस फिगर पे ना जाना, अभी रफ फिगर बनाते हैं, मान लो दिया गया है। वैसे एक ठोस खिलौना एक अर्ध बेलन के आकार का है जिस पर एक लंबवर्ती शंकु अध्यारोपित है। एक हमारे पास ठोस खिलौना है जो अर्ध गोले के आकार का है, इस अर्ध गोले के बेलन के आकार पर, ए, अर्ध गोले के आकार पर एक हमारे पास क्या अध्यारोपित है, एक शंकु अध्यारोपित है, कुछ इस प्रकार का, ठीक। यही तो कह रहा है, हाँ ठीक। इस शंकु की ऊंचाई दो सेंटीमीटर है, इस शंकु की ऊंचाई हमें दी गई है कि इस शंकु की जो हमारे पास ऊंचाई है वो दो सेंटीमीटर है, मान ली आगे। और आधार का व्यास चार सेंटीमीटर है। आधार का व्यास चार सेंटीमीटर का मतलब है इसकी त्रिज्या जो है वो भी दो सेंटीमीटर है, त्रिज्या भी दो सेंटीमीटर है, ठीक। इस खिलौने का आयतन निर्धारित कीजिए। पहले तो इतना ही कैलकुलेट करते हैं। अब पहले पार्ट में हमें क्या करना है, इस खिलौने का आयतन निर्धारित करना है। तो निकल आएगा, क्या दिक्कत है, वही फिगर बना है अंदर, इसको बेलन को हटा दो अभी। अंदर देखो तो ये हमारे पास एक अर्धगोला है और अर्धगोले पर ये शंख अध्यारोपित है। आगे यही इसने कहा है फिर कि एक लंबवती बेलन इस खिलौने के परिगत हो। परिगत का मतलब है इसके बाहर की ओर। एक लंबवृत्ति बेलन, लंबवृत्ति बेलन का मतलब बेलन ही है, उसमें ना सुना लंब मतलब कि उसी पर खड़ा खड़े की बात कर रहा है कि खड़ा है एकदम बेलन, बाकी और कोई मतलब नहीं उसका। कि ये बेलन जो है वो इस खिलौने के चारों ओर परिगत है, मतलब कि इसके चारों ओर बाहरी आवरण पे, परिगत का मतलब उसके बाहर की ओर है, तो इसको बाहर की ओर छूता हुआ एक हमारे पास ये बेलन है। तब कह रहा है तो बेलन और खिलौने के आयतनों का अंतर हमें यहां पर ज्ञात करना है। तो बेलन और खिलौनों के आयतन का अंतर ज्ञात करना है, मतलब इसका खिलौने का आयतन निकालो और बेलन का आयतन निकालो, फिर दोनों में अंतर निकालो। पहले खिलौने का आयतन निकालना पड़ेगा, जो खिलौना ये बना, एक हमारे पास अर्धगोला था, इस पर एक शंकु बेलनाकार शंकु जो हमारे पास था, लंबवर्ती शंकु जो था वो हमारे पास अध्यारोपित था। अब इसका आयतन चाहिए खिलौने का, पहले हम लिखते हैं यहां पर क्या लिखते हैं, खिलौने का, खिलौने का आयतन। तो खिलौने का आयतन किससे मिलकर बना है सर, शंकु का आयतन और प्लस का हमारे पास इसमें है अर्धगोले का आयतन, अर्धगोले का आयतन, ठीक, शंकु का आयतन और अर्धगोले का आयतन। लिखो शंकु का आयतन का सूत्र क्या होता है, एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच। ये तो शंकु के आयतन का सूत्र होता है, एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच। अर्धगोले का आयतन का सूत्र क्या होता है, अर्धगोले का जो हमारे पास आयतन होता है वो दो बटे तीन पाई आर क्यूब होता है, ठीक, दो बटे तीन पाई आर क्यूब होता है जो हमारे पास अर्धगोले का आयतन होता है। ये तो बात हो गई हमारे पास शंकु के आयतन की और हमारे पास अर्धगोले के आयतन की। दोनों का हमने क्या किया, आयतन यहां पर निकालने के लिए यहां से सिंपल हमने वहां पर <coughs> दोनों के फार्मूले लिख लिया और कुछ नहीं। अब आगे बात करते हैं, देखो हम यहां से क्या क्या कॉमन निकाल सकते हैं, जो कॉमन निकाला है वो निकाल लो, एक बटे तीन निकाल लो, पाई निकाल लो और आर स्क्वायर निकाल लो, ठीक। तो यहां पर क्या बचेगा एच, यहां पर क्या बचेगा टू और एक आर. सभी की वैल्यू रखनी है, क्या क्या वैल्यू तुम्हें पता है पहले वैल्यू समझ लो। पहले अगर हम खिलौने के लिए बात करें तो अर्धगोले में तुम्हें क्या क्या दिया गया था, हमें दिया गया था कि शंकु की जो ऊंचाई है वो दो सेंटीमीटर है, तो शंकु की ऊंचाई हमें एच पता है वो दो सेंटीमीटर है शंकु के लिए, और आधार का व्यास चार सेंटीमीटर है, मतलब कि त्रिज्या भी हमें ज्ञात है कि वो भी दो सेंटीमीटर, क्योंकि व्यास चार सेंटीमीटर है तो त्रिज्या दो सेंटीमीटर हो गई। बस यही दो चीजें तो चाहिए, रख दो दोनों चीजें, आंसर है, सिर्फ कैलकुलेशन ही है, अब कुछ नहीं। ये हो जाएगा बाईस बटे सात आर स्क्वायर मतलब कि यहाँ से आर हमारे पास कितना है दो, तो दो का स्क्वायर हो जाएगा चार। एच हमारे पास कितना है दो, तो दो, ये भी दो, ठीक, सब दो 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 चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं। कितना हो जाएगा यहाँ से, ये हो गया, कुछ कट रहा है, बाईस चौक अट्ठासी, अठारह सोलह नहीं, बाईस चौक अट्ठासी बटे इक्कीस, ये हमारे पास आ जाएगा दो दूना चार और चार और दो छः, ठीक, ये हमारे पास वैल्यू आ जाएगी। कुछ कट तो रहा नहीं है, एच की वैल्यू हमारे पास, एच की वैल्यू भी दो ही है, आर भी दो है, दो दूना चार, चार और दो छः हो जाएगा, बाईस चौक अट्ठासी हो गया, सात त्रिक इक्कीस हो गया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, जो नहीं कट रहा तो नहीं कट रहा, आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ से हो जाएगा इक्कीस चौक चौरासी और बचेगा चार, दशमलव लगाओ तो इक्कीस चौको चौरासी बचेगा चार, दशमलव लगाए जीरो, इक्कीस दूना बयालीस होता है तो इक्कीस एकम इक्कीस हो जाएगा, ठीक, बचेगा उन्नीस, जीरो हो जाएगा एक सौ नब्बे, तो बीस अट्ठे दूना सोलह, बीस नौ फोर पॉइंट वन नाइन के समथिंग आ जाएगा, छः नहीं में चौवन हो जाएगा और छः कम छः और पाँच ग्यारह और छः चौको चौबीस, छः चौको चौबीस और एक पच्चीस, पच्चीस पॉइंट चौदह समथिंग आएगा सेंटीमीटर, मीटर में चल रहा सेंटीमीटर में, सेंटीमीटर क्यूब। ये आ गया भाई खिलौने का आयतन। कैलकुलेशन एक बार भाई चेक कर लेना, ऐसे ही आएगा लगभग पच्चीस पॉइंट चौदह हमारे पास सेंटीमीटर क्यूब का यहाँ पर क्या आ गया, ये हमारे पास यहाँ से आयतन निकल कर आ गया। अब हमें क्या करना पड़ेगा, अब बात समझो आगे। अब यहाँ पर अगर देखो आगे वाले पार्ट की बात करते हैं कि लंबवती बेलन का भी हमें इसके परिगत जो है, लंबवती बेलन जो है, अब जैसे ये खिलौना था यहाँ पर बनाते हैं, ये खिलौना जो हमारे पास था, इसमें खिलौने में क्या था, एक अर्धगोला था और इसके ऊपर एक शंकु अध्यारोपित था। अब इसके परिगत क्या था, इसके परिगत इसके बाहर की ओर यहाँ पर एक हमारे पास ये बेलन था, ये ऐसा कुछ बेलन का शेप है मान लिया, ठीक, ऐसा कुछ हमारे पास बेलन का शेप दिया गया। कह रहा है इसका आयतन चाहिए, तो इसके आयतन के लिए अब आपको पता है बेलन का आयतन यहाँ पे लिखते हैं, बेलन का आयतन, बेलन के आयतन का सूत्र होता है पाई आर स्क्वायर एच. सिर्फ आर और एच की जरूरत है इसमें, आर तुम्हारे पास है क्योंकि जो हमारे पास देखो आर कैसे मिलेगा, अरे जो यहाँ पर ये त्रिज्या है, इस शंकु की त्रिज्या है, वही हमारे पास इस बेलन की त्रिज्या होगी, सीधी सी बात है।
ये दो है तो ये हमें पता है कि यहाँ से ये हमारे पास ये दो थी, दो सेंटीमीटर, तो ये भी हमारे पास कितनी होगी, यहाँ से अगर इसको हम नीचे तक मिला दें तो ये भी हमारे पास दो ही सेंटीमीटर होगी, ठीक, दो सेंटीमीटर की होगी। त्रिज्या यहाँ पर दो सेंटीमीटर है, तो आर यहाँ पर कितना हो जाएगा, दो सेंटीमीटर। एच कितना होगा, एच भी मिल जाएगा। देखो एच कैसे मिलेगा, आपको पता है कि जो ये शंकु की ऊंचाई थी, शंकु की ऊंचाई, ये शंकु की जो ऊंचाई हमें दी गई थी ये वाली, ये हमारे पास दो सेंटीमीटर की थी। और यहां से तुम्हें पता है कि अर्धगोले की जो त्रिज्या दी गई है वो तुम्हारी कितनी दी गई है, अर्धगोले की त्रिज्या भी दो सेंटीमीटर है, तो दो और दो मिलकर कितनी हो जाएगी, पूरी हमारे पास चार सेंटीमीटर निकल आएगी। ये तुम्हारे पास बेलन है, देखो शंकु की ऊंचाई भी दो सेंटीमीटर और दो सेंटीमीटर इसकी त्रिज्या भी है, क्योंकि चार पूरा हमारे पास दिया गया था व्यास है, तो दो सेंटीमीटर इसकी त्रिज्या भी, तो दो और दो मिलकर टोटल हमारे पास क्या आ जाएगी, बेलन की ऊंचाई आ जाएगी। तो एच हमारे पास कितना आ जाएगा, एच हमारे पास आ जाएगा चार सेंटीमीटर। इसकी वैल्यू रख दो यहां पर, दोनों की वैल्यू रख दो, आंसर आ जाएगा। यहां से आ जाएगा पाई की वैल्यू हो जाएगी बाईस बटे सात, आर का स्क्वायर मतलब चार, और ये भी चार ही है हमारे पास, ठीक। तो चार चौको सोलह हो गया, बाईस गुणे सोलह और बटे का सात आ गया, तो सोलह दूना बत्तीस और सोलह दूना बत्तीस और तीन पैंतीस हो गया, ठीक। तो तीन सौ बावन बटे सात, यहां से ये आ जाएगा, इसको काट दो तो सात पना पैंतीस, भाग में जाई खाई बिंदी, ठीक, उतारा लिया हमने दो का जीरो तो सात दूना चौदह बच्चा छः, छः जीरो सात छः बयालीस सतवटी छप्पन, लगभग पचास पॉइंट अट्ठाईस सेंटीमीटर क्यूब आ जाएगा। ये हमारे पास क्या आ जाएगा, बेलन का आयतन निकल आएगा। पहले हमने क्या किया, पहले हमने खिलौने का आयतन निकाला और फिर उसके बाद हमने क्या किया, फिर हमने बेलन का आयतन निकाला। अब जब तुम्हारे पास खिलौने का आयतन है, बेलन का आयतन है, तुम्हें सिंपल ज्ञात क्या करना है, तुम्हें ज्ञात करना है दोनों में अंतर। तो जब तुम्हें दोनों में केवल अंतर निकालना है तो आप आराम से अंतर निकाल सकते हो कि आप बेलन के आयतन से आप क्या करोगे, आप जो शंकु का आयतन है इसको हम माइनस कर लेंगे। जैसे ही आप बेलन के आयतन से शंकु के आयतन को माइनस करते हो तो आपके पास वैल्यू निकल आएगी, ठीक। तो हम माइनस कर लेते हैं, तो यहां से हो जाएगा, दोनों आयतन में हम अंतर लिखते हैं, दोनों आयतनों में अंतर क्या हो जाएगा, यहां से ये हमारे पास कितना, हम लिख देते हैं पहले, बेलन का आयतन माइनस शंकु का आयतन, बेलन का आयतन हमने निकाला पचास पॉइंट अट्ठाईस, इसका है हमारे पास पच्चीस पॉइंट चौदह, पच्चीस पॉइंट चौदह लगभग ये आंसर आ जाएगा, जो भी आए पच्चीस पॉइंट समथिंग आएगा, पच्चीस पॉइंट वन टू मैं लिख दे रहा हूँ, सेंटीमीटर क्यूब आ जाएगा, क्योंकि पचास है तो पच्चीस ही पॉइंट समथिंग आएगा। चौदह दूना अट्ठाईस, पच्चीस पॉइंट वन फोर आ जाएगा, वैसे वन टू या वन फोर अप्रॉक्स वैल्यू होगी। देखो पॉइंट में ज्यादा परेशान ना होना कैलकुलेशन में, अगर यहाँ पर पॉइंट में एक दो पॉइंट्स का फर्क होता है पॉइंट्स के बाद वन टू वन थ्री, जैसे आंसर में टू वन था, आपका आंसर आया पच्चीस पॉइंट टू टू थ्री आ गया, टू फाइव आ गया, उसमें स्पष्ट रहना, उसमें कोई दिक्कत नहीं, वो थोड़ा माइनर सा मिस्टेक होता है, वो एकदम एक्यूरेट की वजह से ना जाना, क्योंकि पॉइंट के बहुत आगे तक की वैल्यू नहीं निकालते, सिर्फ दो डेसिमल तक की वैल्यू निकाल के आंसर लिख देना, आंसर आपका सही होगा। अब ऐसा नहीं कि पच्चीस है तुम्हारा बाईस आ रहा, तुम्हारा तेईस आ रहा, नहीं, पच्चीस है तो ऊपर जो हमारे पास ये हमारी वैल्यू है, ये हमारे पास सेम, डेसिमल से पहले वाली वैल्यू तो सेम होनी चाहिए, ये तो वैल्यू इक्वल होनी चाहिए, बाद में एक दो पॉइंट इधर उधर हो सकता है, उसकी कोई दिक्कत ना लेना, ठीक है। यहां तक क्लियर है सभी को? तो ये हमारे पास हो गया खिलौने के आधार पर एक क्वेश्चन। ऐसा सेम क्वेश्चन एक्सरसाइज में भी दिया गया, अभी आगे हम करेंगे, समझेंगे उसको, ऐसा सेम टाइप का है, बस उसको लैंग्वेज दूसरी दी गई है, लेकिन क्वेश्चन लगभग इसी टाइप का है, ठीक है। चले आगे। अब अगर हम आगे बात करें, ये क्वेश्चन बहुत प्यारा है, मतलब एग्जामिनर्स का जो हमारे पास सबसे फेवरेट क्वेश्चन है कोई, तो एग्जामिनर्स का इसको फेवरेट क्वेश्चन कहा जाएगा कि इस क्वेश्चन की अगर हम बात करें, ठीक है। यहां तक क्लियर है? किसी को डाउट तो नहीं? एक बार बता दो भाई, किसी को कोई समस्या तो नहीं लग रही कि सर क्या ही बताएं अब हम, ऐसा कुछ तो नहीं लग रहा किसी को? ठीक है, चलते हैं इस क्वेश्चन पे, फिर स्टार्ट करते हैं। अब इस क्वेश्चन की बात करी जाए, कह रहा है एक गुलाब जामुन में उसके आयतन का लगभग तीस प्रतिशत चीनी की चाशनी होती है। एक गुलाब जामुन है या रसगुल्ला है जिसको बोलते हो तुम लोग, उसके आयतन जो होता है, उसका जो आयतन होता है गुलाब जामुन का, उसमें तीस प्रतिशत तो केवल चीनी होती है, ठीक, तीस प्रतिशत मात्रा चीनी की होती है, ठीक। पैंतालीस गुलाब जामुन में लगभग कितनी चाशनी होगी? चीनी मतलब वही चीनी की चाशनी होती है, वही कहने का मतलब है। पैंतालीस गुलाब जामुन में कितनी चीनी की चाशनी होगी? तो अगर हमें एक गुलाब जामुन का आयतन पता हो और हमें एक गुलाब जामुन में मात्रा पता है कि तीस प्रतिशत होती है, तो पैंतालीस में कैसे पता चलेगा? एक गुलाब जामुन का आयतन अगर हमें पता है, उसमें पैंतालीस से गुणा कर लो तो पैंतालीस गुलाब जामुन का आयतन हो जाएगा। अब एक में हमें पता है तीस प्रतिशत चीनी होती है, तो पैंतालीस का जब गुणा कर लेंगे तो टोटल जो आ जाएगी उसका तीस प्रतिशत निकाल देंगे, तो टोटल पैंतालीस गुलाब जामुन में जो चीज चाशनी होगी, चीनी की चाशनी, वो मात्रा हम निकाल लेंगे, उसका आयतन हम एक प्रकार से निकाल लेंगे, ठीक। यदि प्रत्येक गुलाब जामुन एक बेलन के आकार का है, गुलाब जामुन इसने कह दिया कि बेलन के आकार का है, ठीक, जिसके दोनों सिरों पर अर्धगोलाकार है, मतलब एक गुलाब जामुन जो है वो इस प्रकार का है, मतलब बेलन के आकार का है, ठीक, बेलन का आकार मान लिया ये, ठीक है, हमने एक बेलन ले लिया, बेलन के आकार है और जिसके दोनों सिरों पर, इनके दोनों सिरों पर क्या है, एक अर्धगोला अध्यारोपित है। दोनों सिरों पर अर्धगोला एक अध्यारोपित है। कुछ इस प्रकार का डायग्राम हो गया जो कैप्सूल वाला हमने बनाया था, पीछे कैप्सूल वाला एक क्वेश्चन किया था, कहां गया कैप्सूल, ये एक बेलन था और उसके दोनों ओर अर्धगोले अध्यारोपित थे। कैप्सूल के शेप का टाइप का हमारे पास गुलाब जामुन है, कोई दिक्कत नहीं इस शेप का है, जैसा चाहे वैसा बनाए तो हमें कोई दिक्कत नहीं है। तो ये गुलाब जामुन के दोनों ओर अर्धगोला उसने अध्यारोपित कर दिया। ठीक इसी प्रकार का फिगर है, मैं इसी को लेके चलता हूं, थोड़ा एडजस्ट कर लेना भाई, ठीक है। अब बात समझो, इसमें हमें क्या दिया है, इसमें हमें दिया कुछ क्या है, इसमें दिया यह है कि इसकी जो लंबाई है वो पांच सेंटीमीटर है, मतलब पूरे गुलाब जामुन की तुम्हें लंबाई दी है, कितनी है वो, ये देखो इस प्रकार पड़े भी हैं गुलाब जामुन डब्बे में, लेकिन हम एक गुलाब पैंतालीस पड़े, एक काम पहले बात कर रहे हैं, एक निकाल के उसकी समस्या समझ रहे हैं। ये पांच सेंटीमीटर है, ठीक। इसका व्यास हमें दिया गया है, ये व्यास जो है या गोले अर्धगोले का व्यास मान लो या तुम बेलन का व्यास मान लो, दोनों बातों का मतलब एक है। 2.8 सेंटीमीटर का इसमें व्यास हमें दिया है, ठीक। अब सबसे पहले बात तो हमें इसका आयतन चाहिए, किसका, इस गुलाब जामुन का। तो मैं लिखता हूं यहां पर गुलाब जामुन का आयतन, गुलाब जामुन का आयतन। तो गुलाब जामुन का आयतन किससे मिलकर बना है, बेलन का आयतन और प्लस का दो गुणे, दो अर्धगोले हैं तो दो गुणे अर्धगोले का आयतन, दो गुणे अर्धगोले का आयतन, ठीक। गोल, अ, बेलन का आयतन क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच। अर्धगोले का आयतन होता है हमारे पास, अर्धगोले का जो आयतन होता है वो हमारे पास होता है दो बटे तीन पाई आर क्यूब। ये हमारे पास अर्धगोले का आयतन होता है। हमने पहले क्या लिखा, पहले हमने गुलाब जामुन का आयतन लिखा, फिर हमने क्या किया, अर्धगोले का आयतन लिख लिया। अब देखो बात समझो कहां से, अब यहां से बात समझने की बात यह है कि हमारे पास क्या-क्या चीजें हमें गिवन है। सबसे इंपॉर्टेंट बात कि हमें दिया क्या-क्या गया है। तो अब यहां से अगर देखें तो एच हमें ज्ञात है कि एच ये है, पूरी एच हमें दी गई है, और हमारे पास आर भी हमें पता है, आर हमारे पास कितनी है, आर इसकी त्रिज्या है, ठीक। यहां पर हमें एच दिया क्या गया, दोनों सिरों के और दोनों सिरों पर अर्धगोला जिसकी लंबाई पांच सेंटीमीटर, अच्छा ये पांच सेंटीमीटर, हाँ ठीक ठीक ठीक। ये देखो अगर एक बात समझो कि ये जो लंबाई हमें एच जो दी गई है ये टोटल दी गई है, इसमें अर्धगोले भी हमारे पास सम्मिलित हैं। तो हम यहां से क्या करेंगे, सेम कॉन्सेप्ट वही यूज करेंगे जो पिछले क्लास में, जो पिछले क्वेश्चन में वहां पे किया था कैप्सूल वाले में, क्या किया था कि आपको पता है कि यहाँ से ये जो त्रिज्या है, चाहे ये त्रिज्या, ये दो दशमलव आठ का व्यास है, तो जो त्रिज्या होगी, क्योंकि व्यास त्रिज्या हमारे पास क्या होगी, वो दो दशमलव आठ बटे दो होगी, क्योंकि व्यास हमें दिया गया है दो दशमलव आठ, मतलब कि एक दशमलव चार सेंटीमीटर की त्रिज्या होगी। तो ये एक दशमलव चार सेंटीमीटर होगा और ये भी एक दशमलव चार सेंटीमीटर होगा। टोटल हमारे पास लंबाई पांच है, ये एक दशमलव चार है, ये एक दशमलव चार है, तो आप इतनी लंबाई कितनी लिखोगे बेलन की, पांच माइनस एक दशमलव चार, एक दशमलव चार, तो एक दशमलव चार, एक दशमलव चार कितना हो जाएगा, हम एच लिख रहे हैं बेलन की, तो पांच माइनस एक दशमलव चार, एक दशमलव चार कितना हो जाएगा, दो दशमलव आठ, तो पांच माइनस दो दशमलव आठ आ जाएगा दो दशमलव दो सेंटीमीटर। तो ये बेलन की जो ऊंचाई है वो हमारे पास कितनी आ जाएगी, दो दशमलव दो सेंटीमीटर की आ जाएगी। अब तुम्हारे पास आर भी एच भी है, अब सारी वैल्यू तुम रख सकते हो। यहां से क्या करते हैं, पहले जो कॉमन आ रहा है वो कॉमन ले लो भाई, कैलकुलेशन थोड़ी सिंपल हो जाएगी। पाई कॉमन हो जाएगा, आर स्क्वायर कॉमन हो जाएगा, तो यहां पर क्या बचेगा, केवल एच बचेगा। यहां पर एच प्लस ये हो जाएगा चार बटे तीन, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। पाई आई गया बाहर, आर क्यूब का केवल आर बचेगा, वैल्यू रख लो तो ये हो जाएगा पाई, पाई की वैल्यू रख दो भाई बाईस बटे सात, आर का स्क्वायर, आर हमारे पास कितना है एक दशमलव चार गुणे एक दशमलव चार हो जाएगा। एच की वैल्यू हमारे पास कितनी है, एच की वैल्यू है दो दशमलव दो, कैलकुलेशन भाई इसमें भी गंदी, चार बटे तीन, और आर की वैल्यू कितनी है एक दशमलव चार, ठीक। ये हमारे पास टोटल गुल, एक गुलाब जामुन का आयतन आ जाएगा अगर देखोगे, ठीक। जो भी कट हो वो कट कर लेना, बाकी मैं यहीं से कैलकुलेशन छोड़ रहा हूं। ये आंसर जो आएगा सेंटीमीटर क्यूब है ना, हाँ सेंटीमीटर क्यूब में इसका आंसर आ जाएगा। ये आ गया एक गुलाब जामुन का आयतन, ठीक, लिख देते हैं यहां पर एक गुलाब जामुन, ठीक, एक गुलाब जामुन का आयतन आ गया। अब तुम्हें किसका चाहिए, मान लो पैंतालीस गुलाब जामुन का चाहिए, तो पैंतालीस गुलाब जामुन का आयतन, ये एक का जब आया तो 45 के लिए तुम 45 से गुणा कर दोगे, कुछ नहीं। 45 के लिए क्या करोगे, सिंपल यहां पे लिखोगे 45 गुणे सेम जो ये चीज लिखी है डिट्टो ये चीज आ जाएगी, वो भी सेंटीमीटर क्यूब में ही चलेगा। ये हमारे पास आ जाएगा भाई 45 गुलाब जामुनों का आयतन आ गया, ठीक। यहां तक बात अच्छा स्पष्ट है सभी को, पहले ये बात बताओ, जो मैंने ये बात बताई सबको यहां तक बात क्लियर है ना कि क्या आया है यहाँ पर। हमने पहले एक गुलाब जामुन का आयतन निकाला, ठीक, एक गुलाब जामुन आयतन जब निकल आया, हमारे पास टोटल 45 गुलाब जामुन है, तो हमने 45 गुलाब जामुन जब चाहिए था तो हमने इसमें 45 से गुणा कर लिया, ठीक। अब आगे बात समझो, अब उसने ये बोला था पहली लाइन में आओ, एक गुलाब जामुन में उसके आयतन का 30% चाशनी होती है। जब एक गुलाब जामुन में आयतन, इसके आयतन में जो चीनी की मात्रा है, चाशनी की मात्रा है, वो 30% है, तो हमने 45 से गुणा करके टोटल गुलाब जामुन निकाल लिया। अब इसका 30 प्रतिशत जो होगा वो चीनी में चाशनी की मात्रा होने वाली है, मतलब चीनी से बनी जो चाशनी है उसकी मात्रा आ जाएगी, तो चीनी की चाशनी की मात्रा आ जाएगी, वही हमें निकालना है। यही तो कह रहा था कि कितनी चीनी हमारे पास, कितनी चाशनी होगी 45 गुलाब जामुन में। तो चीनी के हमारे पास अगर हम आए, चाशनी के हमारे पास, चीनी चाशनी बात एक ही है यार, चाशनी के अगर हम आयतन की बात करें, यही तो कह रहा है चाशनी की जो हमारे पास मात्रा होगी 45 गुलाब जामुन में लगभग कितनी चाशनी होगी, तो चाशनी की अगर जो हम मात्रा की बात करेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, जो ये लिखा हुआ है 45, मैं पूरा लिख देता हूं, 45 गुणे बाईस बटे सात गुणे एक दशमलव चार गुणे एक दशमलव चार का होल स्क्वायर कर लो, ब्रैकेट में बाईस दो दशमलव दो प्लस चार बटे तीन गुणे एक दशमलव चार, ठीक, और तुम्हारे पास है सेंटीमीटर क्यूब में ये बात चल रही है, और इसका तीस प्रतिशत, तो गुणे तीस बटे सौ, ये हमारे पास क्या आ जाएगी, चाशनी की मात्रा आ जाएगी। ठीक, ये भी सेंटीमीटर क्यूब में ही चलेगा तो सेंटीमीटर क्यूब लगा लेना, इसको भाई कैलकुलेट कर लेना, यही आपका आंसर है, दैट्स योर राइट आंसर। समझ गए, इसी का तीस प्रतिशत जो होगा वही हमारे पास इसका आंसर हो जाएगा। क्लियर है सभी को? कैलकुलेशन हो जाएगी, आसान है यार, ये जीरो से जीरो कट जाएगा, तीन को अंदर ले लेना, ये तीन कट जाएगा, ये आसान है, फिर हो जाएगी यार, कर लेना भाई, थोड़ा सा, थोड़ा सा तो दिमाग लगा लेना। क्वेश्चन एक्चुअल में ये है, करना ऐसे है क्वेश्चंस को। चले आगे, अच्छा क्वेश्चन था ये, इस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे यार, ये बहुत पसंदीदा क्वेश्चन है अगर एग्जामिनर की बात की जाए तो सबसे ज्यादा फेवरेट क्वेश्चन है, काफी डिफरेंट डिफरेंट बोर्ड्स में पूछा गया है, क्योंकि थोड़ा परसेंटेज का भी खेल है तो उसमें कंफ्यूज करने के लिए पूछता है, बाकी है सब आसानी, सब चीजें पड़ी हुई है हम लोगों की, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब कुछ क्वेश्चंस और बचे हैं, जैसे एक एक कमल, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कलमदान वाला, एक ये क्वेश्चन है, बस दो ही बचे हैं, बस दो ही और करेंगे, दोनों से स्पष्ट हो जाएगा, सारे टाइप के क्वेश्चन हो जाएंगे। कलमदान वाला और क्वेश्चन कर लेते हैं, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। कह रहा है एक कलमदान घनाभ के आकार की एक लकड़ी है, ये जो नीचे ये वाला फिगर देखना, ये घनाभ के, या फिर ये देख लो जो ये जिसमें कलम लगे हैं, ये लकड़ी जो है ये घनाभ के आकार की तुम्हें दिख रही होगी, ठीक, पीछे भी है, मतलब ऐसी आकृति है, इस वजह से वो स्पष्ट नहीं हो रहा है। अब इसमें कह रहा है कि जिसमें कलम रखने के लिए चार शंक्वाकार गड्ढे हैं, दिख रहा है तुम्हें, इसमें ये गड्ढे हैं, जो ये गड्ढे बने एक दो तीन चार, ये शंक्वाकार आकार के हैं, क्योंकि आपको पता है पेन की नीप एकदम शंक्वाकार आकार की होती है, तो ये शंक्वाकार आकार के ये चार गड्ढे हैं हमारे पास, ठीक। अब कह रहा है घनाभ की विमाएं में दी गई हैं पंद्रह सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर और तीन दशमलव पांच सेंटीमीटर। घनाभ के बारे में हमें क्या क्या दिया गया है, आसान है वैसे क्वेश्चन ये। घनाभ के बारे में हमें दिया गया है लंबाई इसकी है पंद्रह, चौड़ाई इसकी हमारे पास दस और ऊंचाई जो इसकी हमारे पास है वो है तीन दशमलव पांच।
ये घनाभ के बारे में हमें इतनी इंफॉर्मेशन पता है सेंटीमीटर में सारी। कह रहा है अब गड्ढे पे क्या बात की गई है, गड्ढा जो है हमारे पास वो शंकु के आकार का है, तो हम शंकु लिख लेते हैं यहाँ पर। शंकु के लिए क्या दिया गया, शंकु की त्रिज्या हमें पता है जीरो दशमलव पांच सेंटीमीटर की त्रिज्या है, और गहराई, गहराई मतलब या ऊंचाई, गहरा और ऊंचाई का मतलब ये कितना गहरा है या कितना ऊंचा है, बात एक ही है, तो एक दशमलव चार सेंटीमीटर की गहराई है। हमें क्या करना है, पूरे कमलदान में, कलमदान में, कमलदान कह रहे हैं, पूरे कलमदान में लकड़ी का आयतन ज्ञात करना है। अच्छा बात समझो, जो ये घनाभ था, इस घनाभ से क्या किए गए, चार शंकु आकार की ये लकड़ियां निकाल ली गई, निकाल ली ना, जैसे एक घनाभ था तुम्हारे पास ऐसा कुछ, अब इससे तुमने इतना गड्ढा किया, इससे एक शंकु की आकृति निकाल ली, इससे निकाल ली, इससे, तो घनाभ के पूरे आयतन से क्या किया गया, चार शंकु निकाल लिए गए। तो घनाभ के आयतन से हमें शंकु का आयतन माइनस करना पड़ेगा। कितने शंकु का, चार शंकु का, चारों सेम साइज के हैं, दिख रहा है सेम साइज, एक ही डायमेंशन दी गई है, तो एक शंकु का निकाल के उसमें चार से गुणा कर लेंगे तो चार शंकु का आयतन हो जाएगा। तो घनाभ से हम माइनस करेंगे चार शंकु के आयतन को, तो हमारे पास वो आयतन बचेगा जो पूरे इस कलमदान का आयतन होगा, उतना ही कलम, क्योंकि कलमदान में क्या हो रहा है, इस शंकु का जो हमारे पास सेफ है इसको निकाला गया है, चारों सेफ ऐसे करके निकाल लिए गए, तो वही इसका आयतन बचेगा, शेष आयतन, वही हमें यहां पर निकालना है। अब यहां पर मैं लिखता हूं, हमें क्या निकालना है, कलमदान का आयतन बराबर घनाभ का आयतन माइनस चार गुणे शंकु का आयतन, क्योंकि चार शंकु हैं, ये याद रखना, चार गुणे शंकु का आयतन। ठीक, अब तुम्हें पता है कि जो घनाभ का आयतन होता है वो हमारे पास होता है पाई आर स्क्वायर एच। शंकु का आयतन जो होता है चार गुणे, वो हमारे पास होता है एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच। अच्छा, दो एच यहां पर आएंगे, यहां पर भी एच है, यहां पर भी एच है, एक को कैपिटल एच लिख लो, मान लो इसको लिख लो घनाभ वाले को, बड़ा है ये, इसको मान लो मैंने कैपिटल एच लिख दिया घनाभ वाले को, तो यहाँ पे कैपिटल एच लिख लो। दोनों में अंतर स्पष्ट रहे इस वजह से, देखो दोनों ऊंचाई अलग अलग है ना यार, यार इस शंकु की ऊंचाई अलग होगी, घनाभ की ऊंचाई अलग होगी, इसलिए। ठीक, वैल्यू रख दो, क्या क्या अच्छा कॉमन आएगा वो कर लो, पाई तो कॉमन आ जाएगा, आर स्क्वायर आ जाएगा, और एच तो आएगा नहीं भाई, तो पाई आर स्क्वायर ले लो, तो ये हो गया एच माइनस चार बटे तीन, और ये हो जाएगा ये वाला एच, आर, आर तो आ गया बाहर, ये वाला हो जाएगा केवल एच। ठीक, ये हमारे पास आंसर हो जाएगा इसका। यहाँ पर वैल्यू और रख दो भाई, बाईस बटे सात, आर भी अलग अलग है ना भाई, घनाभ में, अच्छा घनाभ के आयतन में मैं बेलन का आयतन क्यों लिख रहा हूँ, सॉरी सॉरी, इतनी बड़ी गलती, चलो कोई नहीं। घनाभ का आयतन होता है हमारे पास लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई। मैं कहूँ यार क्या हो रहा है ये, ये सब हो क्या रहा है। इसके आ, हमने घनाभ के आयतन को कैपिटल एस से लिखा है तो इसको कैपिटल एस से लिख लो भाई। लंबाई हमारे पास कितना है पंद्रह, चौड़ाई हमारे पास कितना है दस, ऊंचाई हमारे पास कितनी है तीन दशमलव पाँच माइनस चार बटे तीन, पाई की वैल्यू यहाँ पर रख ही देंगे बाईस बटे सात, और आर स्क्वायर मतलब कि हो गया आर यहाँ पर कितना है जीरो दशमलव पाँच का स्क्वायर हो जाएगा, और एच यहाँ पर ऊंचाई कितनी है एक दशमलव चार हो जाएगा। ठीक भाई, कैलकुलेट कर लेना इसको। ये तो हमारे पास हो जाएगा कितना हो जाएगा पैंतीस गुणे पंद्रह, पंद्रह पन्ना पचहत्तर और पंद्रह तीन पैंतालीस, पैंतालीस सात बावन, मतलब पाँच सौ पच्चीस आ जाएगा माइनस यहाँ पर कितना आ जाएगा सात जीरो दशमलव दो, सात दूना चौदह, बाईस चौको अट्ठासी, कुछ कैलकुलेट कर लेना भाई। अब ये अट्ठासी दशमलव तीन, अट्ठासी बटे तीन, जीरो दशमलव पाँच का स्क्वायर इंटू जीरो दशमलव दो, ये जो आंसर आएगा वो सेंटीमीटर क्यूब में आंसर हो जाएगा। यही आंसर है और कुछ नहीं, सिंपल है क्वेश्चन, बस आराम से लग जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। कैलकुलेशन कर लेना, आंसर आ जाएगा। बस हमने क्या किया, घनाभ का जो आयतन होता है लंबाई चौड़ाई ऊंचाई, इससे हमने माइनस कर दिया चार गुणे शंकु का आयतन, वही हमारे पास इस आकृति का आकार होगा जो कलमदान है हमारे पास, इसके आकृति का आकार आ जाएगा। ठीक है, ये हमारे पास चौथा क्वेश्चन है एक्सरसाइज का, अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में आता है। ठीक है, चले आगे, अंतिम क्वेश्चन एक और बचा है, उसको और कर लेते हैं, फिर क्लास अपनी फिनिश करेंगे। मैक्सिमम पूरा कवर कर लिया है, सारे टाइप के क्वेश्चंस कर लिए हैं और डिटेल में किए हैं, तो कोई ऐसी समझने की वो ऐसी कोई समस्या नहीं होगी कि जो आपको कुछ भी समझना है। सिर्फ फार्मूलों की इंपॉर्टेंस है। आप देख रहे हो कि यहाँ पे जैसे ऐसा नहीं हो गया कि जैसे मैं अभी लिख रहा था कि बेलन का आयतन यहाँ पे लिख रहा हूँ, तो वो काम नहीं करना है, दोनों में सब में अंतर स्पष्ट रखना है, पता होना चाहिए, बस फार्मूले याद होने चाहिए। आप उसके बाद कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, उसका कोई ऑप्शन नहीं, एक ही दो क्वेश्चन आएंगे, पूरी एक्सरसाइज तो आएगी नहीं करने को, तो एक दो जगह जो करनी पड़ेगी वो कर लेना, ज्यादा ऐसी टफ नहीं होता। जो पहले ये याद रखना कि जैसे यहाँ से तो कुछ कॉमन नहीं आ रहा, जैसे जहां पर जो कॉमन निकले उसको निकाल लेना, डायरेक्ट वैल्यू ना रखना, बहुत ज्यादा वो चल इधर हो जाएगी। इसको जितना भी कॉमन आ सकता है वो निकाल लेना, उसके बाद ही आगे आप सॉल्व करना। ठीक है, अब चलते हैं आगे। अंतिम क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, ये वाला क्वेश्चन अच्छा है क्वेश्चन ये भी, लेकिन देखो एक बात समझो, इस क्वेश्चन में क्या समझाना चाह रहे हैं कि एक ठोस में ऊंचाई 120 सेंटीमीटर और त्रिज्या 60 सेंटीमीटर वाला एक शंकु सम्मिलित है। एक कोई ठोस है, मतलब कोई आकार ठोस है हमारे पास जिसमें शंकु एक सम्मिलित है, एक बीस सेंटीमीटर का और 60 सेंटीमीटर वाला शंकु है, जो 60 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक अर्धगोले पर अध्यारोपित है। अच्छा, मतलब कुछ इस प्रकार का डायग्राम है, एक 60 सेंटीमीटर वाला हमारे पास अर्धगोला है, ऐसे समझो, एक 60 सेंटीमीटर वाला हमारे पास एक अर्धगोला है, ये हमने अर्धगोला बनाया, इस पर क्या है, एक शंकु अध्यारोपित है, जैसे एक खिलौने वाला भी डायग्राम बनाया था वैसे ही कुछ सेम है। इस क्या क्या दिया गया था इसमें, कह रहा था इसकी ऊंचाई 120 सेंटीमीटर है शंकु की, तो शंकु की ऊंचाई हमें यहां पर दी गई है, ये 120 सेंटीमीटर है, ठीक। आगे क्या दिया गया है, कह रहा है 60 सेंटीमीटर वाली त्रिज्या थी इसकी, 60 सेंटीमीटर वाला, हाँ त्रिज्या 60 सेंटीमीटर, ये 60 सेंटीमीटर इसकी त्रिज्या दी गई थी, और वही 60 सेंटीमीटर त्रिज्या इसकी अर्धवृत्त की भी है, सेम बात है, वही एक ही बात है। इस ठोस को पानी से भरे हुए एक लंबवती बेलन में इस प्रकार सीधा डाला जाता है। इस ठोस आकृति को उसको उठाया गया और इसको एक लंबवती बेलन में डाला गया, इसको एक लंबवृत्ति, अरे भाई थोड़ा सा अच्छा बन जा, कुछ इस प्रकार का सिनेरियो है, अरे चलो बना देते। इसको ऐसे उठा के एक लंबवती बेलन में डाला गया, ठीक है, हमारे पास एक लंबवती बेलन में डाल दिया। वैसे ही कुछ सिनेरियो नहीं हो गया, देखो ये डायग्राम कुछ वैसा ही हो गया जो हमने पीछे बनाया था। एक ठोस हमारे पास अर्धगोले पर जो 60 सेंटीमीटर त्रिज्या वाला था, इस पर एक शंकु अध्यारोपित है ऊपर से, जिसकी ऊंचाई 120 सेंटीमीटर है, इसकी त्रिज्या 60 सेंटीमीटर है। आगे देखो क्या कह रहा है, जब इस बेलन में इसको डाला गया तो क्या हुआ, सीधा डाला जाता है तो यदि बेलन की तली को स्पर्श करे, बेलन की तली को स्पर्श कर गया यहां पर, ये बेलन की तली को भाई ये स्पर्श कर गया, ठीक, स्पर्श कर गया। यदि बेलन की त्रिज्या 60 सेंटीमीटर है, वही त्रिज्या है बेलन की भी, सिंपल सी बात समझो, ये हमारे पास जो बेलन होगी, ये बेलन है, इसकी त्रिज्या जो हमारे पास दी गई ये भी 60 सेंटीमीटर एक प्रकार से, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। आगे आओ, और ऊंचाई 180 सेंटीमीटर, ऊंचाई 180 मतलब कि टोटल ये ऊंचाई, अच्छा ये ऊंचाई 180 सेंटीमीटर का यहां से मतलब स्पष्ट हो गया कि पूरा एकदम फिक्स आया इसमें, क्योंकि 120 ये है और इसकी त्रिज्या भी ये 60 सेंटीमीटर होगी यहां पर, ये त्रिज्या भी 60 सेंटीमीटर तो है, ये त्रिज्या भी 60 सेंटीमीटर है, तो 120 और 60 मिलकर 180 होता है, मतलब पूरा फिक्स है डायग्राम एकदम, ठीक, कि 120 सेंटीमीटर शंकु की, 60 सेंटीमीटर अर्धगोला, टोटल हमारे पास इसमें बेलन है वो 120 सेंटीमीटर का, 180 सेंटीमीटर का, ये हमारे पास दिया गया। तो क्या क्या तुम्हें दिया गया है, देखो शंकु के लिए तुम्हें क्या दिया गया है, शंकु, और हमारे पास क्या है, एक हमारे पास है अर्धगोला, और एक हमारे पास क्या है, शंकु है, अर्धगोला हो गया, और हमारे पास है शंकु अर्धगोला, और इसके अलावा हमारे पास हो गया बेलन। सारी चीजें ये हमें ज्ञात है, क्या क्या चीजें इसमें पता है वो सब चीजें लिख लेते हैं। शंकु में हमें क्या चीज ज्ञात है, शंकु में अगर देखें तो शंकु के हमें ऊंचाई एच ज्ञात है, शंकु की ऊंचाई हमें एच ज्ञात है 120 सेंटीमीटर, शंकु की त्रिज्या आर पता है 60 सेंटीमीटर, अर्धगोले में हमें सिर्फ आर ही जरूरत है, वो भी 60 सेंटीमीटर है, मतलब सेम है जो शंकु की है। बेलन में भी आर जो है वो सेम ही है 60 सेंटीमीटर की। इसकी ऊंचाई को हम कैपिटल एच से लिख लेते हैं क्योंकि हमने स्मॉल एच से शंकु की ऊंचाई लिख ली है, तो ये हमारे पास 180 सेंटीमीटर है। क्वेश्चन में आप क्या कह रहा है, कह रहा है तो बेलन में शेष बचे पानी का आयतन कितना होगा। अच्छा, इसमें पानी था, जब तुमने ऐसे इसको डाल दिया तो जब इसका जो ये जो ये खिलौना अंदर जाएगा तो जो ये खिलौना आयतन घेरेगा उसकी वजह से बाहर कुछ जो पानी था वो निकल गया। बचा पानी कितना, कहां कहां पे बच जाएगा, यहां पर सर पानी बच जाएगा, ये वाला आयतन, इसमें पानी बच जाएगा, ठीक, ये पानी बच जाएगा, इसमें इधर पानी बच जाएगा, जो हमारे पास ये आकृति है यहाँ पे, तो ये पानी बच जाएगा। ये येलो से जितना है यहां पर क्या हो जाएगा, पानी बच जाएगा। तो पानी बचे हुए आयतन का हमें निकालना है, वही काम करना है। आप बेलन के आयतन से अगर शंकु के आयतन को माइनस कर दो तो बचा हुआ स्थान क्या होगा, यहां पर पानी होगा। तो यहां पर हमें क्या करना है, हमें निकालना है शेष बचे पानी का आयतन, शेष बचे पानी का आयतन। तो शेष बचे पानी का जो आयतन होगा वो आप आराम से निकाल सकते हो अगर आप बेलन के आयतन से माइनस कर दो, किसका आयतन, शंकु का आयतन। बेलन के आयतन से तुमने शंकु का आयतन माइनस कर दिया, ठीक, तो शेष बचे पानी का आयतन। बेलन का आयतन तुम्हें पता है sir pi R square H होता है, कैपिटल एच लिया तो कैपिटल एच लिख लो। इससे शंकु का आयतन माइनस, शंकु का खिलौना, भाई शंकु तो खिलौना के साथ है, अर्धगोला कहाँ रह गया, अर्धगोला भी तो लिखो भाई। इसको शंकु, इसको जो भी हमारे पास क्या है, इसको कोई ठोस बोला गया था, ठोस बोला गया था, तो इसको ठोस का आयतन कर दो, बेलन का आयतन माइनस ठोस का आयतन, और ठोस का आयतन तुम निकाल लोगे पहले, ठीक, बेलन का आयतन माइनस ठोस का आयतन, और ठोस का आयतन निकाल लेना भाई, ये है ठोस का आयतन। अब ठोस का आयतन भैया कैसे निकलेगा सर, ठोस का आयतन ऐसे निकलेगा, यहाँ पे लिख लेते हैं हम, ठोस का आयतन भी बता देते हैं। वैसे सेम है क्वेश्चन, इस वजह से मैं थोड़ा शॉर्ट में कर दे रहा हूं, आपको पता है ऐसे अभी किया था हमने, जो हमने आयतनों का अंतर ज्ञात किया था, कहाँ पे, ये यही तो किया था, खिलौने का आयतन निकाला था, शंकु का आयतन और अर्धगोले का आयतन, और फिर उसके बाद हमने क्या किया, बेलन के आयतन निकाला और दोनों का अंतर निकाल दिया। वही करना है। यहाँ पर क्या करोगे, पहले आप क्या निकालोगे, ठोस का आयतन। ठोस का आयतन कैसे निकलेगा, शंकु का आयतन और प्लस के अर्धगोले का आयतन।
ठीक, शंकु का आयतन तुम्हें पता है क्या होता है, एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच। इससे तुम अर्ध गोले का आयतन माइनस करोगे तो दो बटे तीन पाई आर क्यूब माइनस करोगे, एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर कॉमन आ जाएगा तो ये बचेगा एच माइनस दो आर. सभी की वैल्यू है तुम्हारे पास, तुम्हारे पास आर भी है, तुम्हारे पास एच भी है, आर वही सेम ही है, तो ये ठोस का आयतन आएगा, ठोस का आयतन यहाँ रखोगे। इस केस में भी तुम्हारे पास आर की वैल्यू है, एच की वैल्यू, सारी वैल्यू रख के आंसर निकल आएगा। ठीक, ये एच डब्ल्यू में काम करना है भाई, सेम क्वेश्चन है इसलिए मैंने डिटेल में समझा रहा हूँ। सेम क्वेश्चन है बस डिटो, बस डायग्राम उसने बताने का तरीका जो है वो किसी क्वेश्चन को एक्सप्लेन करने का तरीका जो है वो अलग-अलग हो सकता है, काम हमें सेम करना है। ये एक प्रकार से वही चीज है कि हमें क्वेश्चन जो नहीं बोलते ना कि सर ऐसा कोई जरूरी नहीं कि एग्जाम में वही क्वेश्चन आएगा जो एकदम सेम यही लैंग्वेज का होगा, पैटर्न वही होगा। अब ये बात हम समझ सकते थे ना कि ये क्वेश्चन, अगर ये क्वेश्चन मान लो नहीं दिया होता ये एग्जाम में पूछा जाता, लेकिन इस टाइप का एक क्वेश्चन आप पढ़े थे ना कि ठोस वो खिलौने वाला और सेम उसी प्रकार का कॉन्सेप्ट है, बस उसने पूछने का तरीका बदल दिया, लेकिन कॉन्सेप्ट नहीं बदलेगा ना, कॉन्सेप्ट थोड़ा बदल जाएगा, आयतन तो वैसे ही निकलेगा, क्षेत्रफल तो वैसे ही निकलेगा, फार्मूले तो वही रहेंगे, तो उसी के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन को सॉल्व किया जाएगा। ठीक है, सारी चीजें हैं, सारी चीजें आराम से तुम सॉल्व कर सकते हो। तो यहाँ तक कि हमारे पास आज का जो वन शॉट था वो कंप्लीट होता है। सारे लगभग हमने जो मैक्सिमम अच्छे क्वेश्चन है वो सारे हमने आपको PYQs के माध्यम से ये करा दिए हैं कि ये जो इंपॉर्टेंट है और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखें तो लॉन्ग क्वेश्चन में बनने के चांसेस सबसे ज़्यादा इन्हीं के हैं। ठीक है, तो इसको प्रॉपर आप वन शॉट अच्छे से कंप्लीट कर लेना, इसे सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेना। कोई दिक्कत लगे तो कल अपना लाइव होगा ही, वहाँ पर तुम हमसे पूछ सकते हो कि हम सर यहाँ पे ये थोड़ा इस बात को कम समझ में आया तो आप पूछ लेना, वहाँ पे मैं क्लियर कर दूंगा। वैसे ऐसी कोई चीज़ नहीं है, अगर आपको लगा करे तो एक बार बैक करके फिर से समझा करो तो आपको क्लियर हो जाएगा कि क्या यहाँ पर क्या हो रहा है। ठीक है, मिलेंगे कल के लेक्चर, कल अपना लाइव होगा तो कोई दिक्कत नहीं। अगला वन शॉट आपको प्रोबेबिलिटी का जल्दी मिलेगा, वो नेक्स्ट लेक्चर में मिल जाएगा। तो सभी लोग मन से पढ़ाई करते रहो, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।